Hello commandos, welcome to Biomentors Classes Online. So today we are going to discuss our physics test paper, that is NEET 2023 physics paper. ठीक है, सो, मैं यहाँ पे जो पेपर का कोड है मेरे पास में वो है एफ सिक्स, सात मई को ये आपकी एग्जाम हुई है। और बिफोर स्टार्टिंग देखो, पहले हम सेक्शन नंबर ए से ही स्टार्ट करेंगे। मैं आपको कुछ चीजें बतलाना चाहता हूं मेरे साइड से, और वो चीजें क्या हैं तो देखो, हम लोगों ने जो लाइव सेशन लिए थे फिजिक्स में, दो लाइव सेशन में, बहुत ज्यादा पुरानी बातें करके आपको ये नहीं करना चाहता हूं, क्योंकि पूरा पेपर जो भी है, पेपर में हर एक क्वेश्चन वही है जो Biomentors में आपको साल भर करवाया गया है। कुछ बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, कुछ ने, कुछ के साथ में कुछ परेशानियां हुई। The reason is simple कि भैया प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि हम बार-बार बोलते आए हैं, करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। यदि मैं इस पेपर को इवैल्यूएट करने की कोशिश करूं 2023 के फिजिक्स वाले पेपर को, तो ये neet 2022 का जो फिजिक्स का पेपर था उसकी तुलना में तो आसान था, उसकी तुलना में आसान था कंपेयर टू neet 2022। अब प्रॉब्लम कहां पे हुई होगी बच्चों को? प्रॉब्लम हुई होगी कि जब आप इसे देख रहे होंगे पेपर को, तो प्रैक्टिस की जिन लोगों के साथ में कमी हुई, जिनको प्रैक्टिस की कमी हुई, उन लोगों को समस्याएं हुई होंगी। लेकिन मोर और लेस मैंने आपको जो दो लाइव सेशन अभी इसी वीक में हुए थे, थर्ड ऑफ मे को एंड फोर्थ ऑफ मे को जो लाइव सेशन हुए थे, क्योंकि सात को संडे था पेपर था, छह को सैटरडे था, पांच को छुट्टी थी, तो चार और तीन को मैंने दो लगातार लाइव सेशन लिए थे। एंड उसमें फिफ्टी फिफ्टी मतलब हंड्रेड क्वेश्चंस मैंने आपके साथ में डिस्कस किए थे लाइव में। और जब मैं क्वेश्चंस डिस्कस कर रहा था तो उसके साथ में मैंने बहुत सारी चीजें बोली थी कि ये क्वेश्चन यहां पर, कि इस टॉपिक में और क्या आपको पढ़ना है। तो मैं पहले मेरे पेपर में जो क्वेश्चंस हैं उसके हिसाब से बता दूं। एफ सिक्स मेरा कोड है, कोड है मेरा पेपर का एफ सिक्स, ठीक है, एफ सिक्स कोड है। पहला क्वेश्चन मेरे पास में है अल्टरनेटिंग करंट का, जिसमें हमारे पास में मैंने ये दिखा रखा है आपको, क्या दिखा रखा है, ये सवाल है रेजोनेंस का। तो लाइव लेक्चर वन और टू यदि आप देखे हैं, जिन्होंने लाइव अटेंड की है क्लासेस, उनको क्लियरली आइडिया होगा कि मैंने क्लियरली आपको बोला था कि अल्टरनेटिंग करंट चैप्टर में से रेजोनेंस टॉपिक को जरूर पढ़ के जाना, इसको मत छोड़ना। और नॉर्मल आरएलसी सर्किट के स्टेप्स हैं, थर्टीन स्टेप्स होते हैं, वो करने ही होते हैं क्योंकि सवाल उसके बाहर जाता नहीं है। ट्रांसफॉर्मर के बारे में मैंने बोल दिया कि काफी टाइम हो गया ट्रांसफॉर्मर पे सवाल नहीं पूछा, तो इस बार आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। And you Will be happy to know that कि एसी इस चैप्टर से तीन क्वेश्चन जो आए हैं उसमें एक तो ये रहा रेजोनेंस वाला, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का। आप में से उस समय लाइव में कई बच्चों ने पूछा था कि सर क्वालिटी फैक्टर का क्या करेंगे, तो भाई मैंने बोला था रेजोनेंस का यदि आप पढ़ रहे हो तो रेजोनेंस के साथ में क्वालिटी फैक्टर तो आपको पढ़ना ही होगा। अब क्वालिटी फैक्टर का सवाल 2024 में आने की चांसेस बढ़ गए, ठीक है। फिर एक सवाल ये हो गया, एक इंपीडेंस का सवाल आया सेक्शन बी में है, और एक ट्रांसफार्मर का सवाल आया। तो तीनों के तीनों क्वेश्चन जो है यहां पर कवर हो चुके हैं। फिर करंट इलेक्ट्रिसिटी, क्वेश्चन नंबर टू मेरे पास करंट इलेक्ट्रिसिटी का है। या मैं एक काम करता हूं, रुको रुको, ऐसा करने के बजाय मैं आपको चैप्टर वाइज ही बताता हूं कि मैंने क्या बताया था। तो यूनिट्स एंड मेजरमेंट इस चैप्टर से यदि मैं बात करूं तो आपको सिंपल एरर का सवाल आया था, और एरर में भी सिग्निफिकेंट फिगर से रिलेटेड ये चीज मैंने आपको क्लियरली बोली थी लाइव सेशन में, सिग्निफिकेंट फिगर को देख के जाना और एरर को देख के जाना, क्योंकि सवाल यहीं पर कहीं बनेगा, क्योंकि मैंने भी यही सिग्निफिकेंट फिगर का ही सवाल आपको लाइव में लिया था। पर देखो एग्जैक्टली सेम सवाल कभी भी नहीं आ सकता, टॉपिक और कॉन्सेप्ट जो है वो इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर हम बात करते हैं motion in a straight line की। तो स्ट्रेट लाइन में मैंने आपको बोला था क्लियरली कि स्ट्रेट लाइन में आप एवरेज वेलोसिटी कीजिएगा, क्योंकि इसको दो साल हो गए नहीं पूछा है, और मोशन अंडर ग्रेविटी को करके जाइएगा, क्योंकि इसमें भी काफी टाइम हो चुका है, सवाल नहीं बनाया है, तो इसलिए मैंने ये दोनों टॉपिक यहां पर आपको बताए थे। मोशन इन अ प्लेन मैंने आपको बताया था 2022 में प्रोजेक्टाइल मोशन से रेंज का सवाल आ चुका है, रिलेटिव वेलोसिटी को वो हटाने के कयास में है, तो इसलिए बचता अकेला ऑप्शन है ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल मोशन। तो रेंज पिछली बार पूछी जा चुकी थी, तो मैंने आपको बोला था कि भैया एच मैक्स या टाइम ऑफ फ्लाइट दोनों में से कुछ भी आ सकता है, क्योंकि मेरे हाथ में नहीं है, तो उन्होंने सिंपल एच मैक्स का सवाल यहां पर पूछा था। फिर मैं आगे चलता हूं एनएलएम लॉज ऑफ मोशन वाला चैप्टर। इसमें मैंने आपको बोला था कि एफ बराबर, क्या लिख रहा हूं मैं, एफ बराबर डीपी बाई डीटी, इस कॉन्सेप्ट को करके जाना, और यदि इस पे नहीं पूछा तो उनके चांसेस हैं कि वो इंपल्स पे सवाल पूछेंगे। देखो अब मैं चाहता तो ये वर्ड नहीं लिखता कि भाई मैंने इंपल्स बोला था करके, लेकिन मैं बोल रहा हूं कि भाई मैंने ये भी बोला था, ठीक है। अब इसके अलावा मैंने जो तीसरा पॉइंट बोला था, मैंने बोला था कि फ्रिक्शन पे सिंपल सवाल आएगा जो कि एक्सेलरेशन से रिलेटेड ही होगा। ये तीन टॉपिक मैंने बताए थे आपको। तो इसमें जो सवाल बनाया है, F बराबर dp by dt, rate of change of force बराबर क्या होता है, rate of change of momentum. तो यहां पर वही डायरेक्शन कि फोर्स किस डायरेक्शन में लग रहा होगा, मास तो कांस्टेंट हो गया तो वही है, सेम चीज थी। फ्रिक्शन का सिंपल एक्सेलरेशन का सवाल उन्होंने पूछा था। वर्क पावर एनर्जी की यदि मैं बात करूं आपसे, आगे बढ़ता हूं मैं अभी यहां पर।
वर्क पावर एनर्जी में मैंने आपको जो चीजें मैंने बताई थी पहले मैं उन पे बात कर लेता हूं। मैंने यहां पर आपको बोला था कि भाई कोलिजन को देख के जाना है ना, और सिंपल वर्क एनर्जी थ्योरम या एनर्जी कंजर्वेशन, इस पे बेसिक सवाल आने की संभावना है। और पावर का सवाल वो पिछले साल ही पूछ चुके थे तो उसके आने की संभावना कम है। तो वर्क एनर्जी पावर में जो उन्होंने सवाल पूछा था वो सवाल था, इन्होंने क्या पूछा पेपर में, उन्होंने पूछा था स्प्रिंग वाला सवाल, ठीक है। हालांकि आपको पता होगा कि मैं स्प्रिंग को ऑसिलेशन चैप्टर में भी पढ़ाता हूं। I was expecting question spring से, but not from this side. अब ये जो सवाल पूछा गया था, ये सवाल आपको डीपीएस में करवाया गया, कुछ टेस्ट पहले भी आया हुआ है कि 5 सेंटीमीटर एक्सपेंड, एक्सटेंड करने पर एनर्जी यू है तो 10 सेंटीमीटर एक्सपांशन पे एनर्जी यू डैश कितनी होगी। एग्जाम में जो सवाल आया वो 2 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर का सवाल आया। देखो डेटा एग्जैक्टली कभी भी सेम नहीं हो सकता है, तो ये सवाल यहां पर आपको आया था। आगे बढ़ते हैं फिर इसके बाद में shockingly system of particles and rotational motion, मैंने यहां पर आपको क्या चीजें बोली थी, मैंने यहां पर आपको बोला था कि एक तो रोलिंग मोशन का देख लेना भाई, ठीक है, और आपको बोला था रेडियस ऑफ गायरेशन का, क्योंकि ये रेडियस ऑफ गायरेशन का इसलिए बोला था क्योंकि मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ चुका था, तो रेडियस ऑफ गायरेशन और रोलिंग मोशन पे बनने के चांसेस थे। टॉर्क वगैरह सारे सवाल पिछले बार पूछ लिए थे, सेंटर ऑफ मास से रिलेटेड सवाल पूछा जा चुका है। तो दो तीन पेपर के एनालिसिस से यही समझ में आ रहा था कि रोलिंग मोशन या रेडियस ऑफ गायरेशन के सवाल बनेगा। तो उन्होंने रेडियस ऑफ गायरेशन पूछा, रोलिंग मोशन नहीं पूछा। इस बार उन्होंने क्या किया, एक ही question system of particles and rotational motion से पूछा, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा अलग है, एक ही सवाल इस इतने बड़े चैप्टर से पूछा। <coughs> वैसे भी बहुत सारे बच्चों को ये चैप्टर डिफिकल्ट लगता है, तो कई लोग इसे छोड़ के भी जाते थे, तो उनके लिहाज से तो ये काफी अच्छी चीजें हो गई। अच्छा, motion in a straight line में एक और सवाल आया था, जो सवाल हमारे सिस्टम में भी है, आपको करवाया गया था डीपीएस या टेस्ट के थ्रू। वो सवाल में एक और सवाल प्लस करना भूल गया। वो सवाल कौन सा था कि हमारे सिस्टम में एक सवाल है कि एक ब्लॉक के अंदर में ऐसे गोली डाल दा, दागी जाती है यहां से, और ये 33% स्पीड को खो देती है, कुछ ऐसा है। तो इस ब्लॉक की थिकनेस बतानी है, यदि इसमें इतने ब्लॉक्स और जोड़ दिए जाएं तो कब जाके गोली रुकेगी। वही सेम टाइप का पैटर्न का सवाल था। नाउ यहां से आगे बढ़ता हूं मैं। अगला जो चैप्टर है ये है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स। इसमें मैंने आपको दो चीजें बताई थी।
कौन कौन सी दो चीजें बताई थी? एक मैंने बोला था भैया बल्क मॉड्यूलस को देख के जाना, इस पे काफी टाइम हो गया सवाल नहीं आया है। और दूसरा जो यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला है इसको प्रॉपर करके जाना कि सवाल स्ट्रेस और स्ट्रेन में यहीं पर बनेगा। इसको एक्सपांड करके भी मैंने लिखवाया था कि एम जी अपॉन ए और ये डेल्टा एल बाई एल, कि भैया यहीं पर सवाल बन जाएगा, बहुत बाहर जाने की जरूरत नहीं है। और जबकि मैंने खुद ने सवाल जो दिया था पेपर में वो आपको हुक्स लॉ का ग्राफ पे सवाल दिया था, मैं बोला नहीं सवाल यहीं आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर हम बात करते हैं फ्लूइड्स इस चैप्टर की। देखो फ्लूइड्स में मैंने क्या बोला था, इसको क्या हो गया तब तक यार, हाँ फ्लूइड्स में फ्लूइड्स में हमने बोला था आपको सरफेस टेंशन करके जाने को, सरफेस टेंशन करके जाने को और कैपिलरी करके जाने को और एग्जाम्पल्स करके जाने को। याद करना मैंने सवाल करवाया था atomiser works on the principle of, और मैंने बोला था सारे एग्जाम्पल्स आप कर लेना। तो इसमें क्या हुआ कि कैपिलरी का सवाल तो नहीं आया, ये एग्जाम्पल पर बेस्ड सवाल आया वेंचुरीमीटर, और सरफेस टेंशन वो जो बबल को फुलाते हैं वो वाला सवाल आया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर। अब थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर में मैंने आपको एक्सपेक्ट किया था कि एक तो वो रेडिएशन वाला जो होता है स्टीफन्स लॉ ऑफ रेडिएशन, और एक मैंने आपको बोला था वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। ये दो चीजें मैंने यहां पर आपको बोली थी, लेकिन नहीं आया, कोई बात नहीं। लाल निशान बना एक हमारे पास में। केटीजी, केटीजी में मैंने आपको दो ही चीजें बोली थी भाई, डिग्री ऑफ फ्रीडम और जो वीआरएमएस है directly proportional to square root of temperature, जिसपे मैंने सवाल भी करवाया हुआ था ड्यूरिंग द लाइव सेशन, दिया हुआ था आपको। बस मेरे सवाल में और इस सवाल में थोड़ा तो अंतर होगा ही ना भाई, एग्जैक्टली डेटा कैसे सेम आ जाएगा। तो यहां पर ये वाला सवाल तो नहीं आया, ये वाला सवाल आ चुका था। फिर थर्मोडायनामिक्स, मैंने आपको यहां पर एक चीज बोली थी भैया देखो ज्यादा कुछ नहीं करो, क्योंकि कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज थे, तो मैंने एक ही बात बोली थी, एक काम करना कार्नोट साइकिल करना भैया, क्योंकि काफी टाइम हो गए कार्नोट इंजन आपने नहीं किया है, तो इसकी एफिशिएंसी को देख के जाना। और यही सेम सवाल भी आपको पेपर में देखने को मिला होगा। अब बात करते हैं ऑसिलेशन और वेव्स। ऑसिलेशन में मैंने आपको कुछ भी नहीं बताया था। हाँ, ऑसिलेशन में मैंने स्प्रिंग बताई थी बेटा कि स्प्रिंग पेंडुलम पे सवाल बनने के चांसेस हैं, या तो स्प्रिंग पेंडुलम पे डायरेक्ट सवाल आएगा, नहीं तो स्प्रिंग से रिलेटेड सवाल जरूर आएगा। अब उन्होंने उसको वर्क एनर्जी पावर के बेसिस पर एक सवाल दिया, एक और सवाल उन्होंने दिया जो हमने प्रिडिक्ट नहीं कर पाए थे, ये कह सकते हो, लेकिन वो सवाल कोई ऐसा डिफिकल्ट नहीं था। जो देखो मैं किन चीजों के बारे में बोल रहा हूं, मैं सिर्फ लास्ट के दो लेक्चर की बातें कर रहा हूं, लास्ट के दो लेक्चर की, सिर्फ लास्ट के दो लाइव सेशन जो मैंने लिए थे। I am talking about only those two live session, otherwise you will find that same question. वैसा जो क्वेश्चन है कि भैया आपको इक्वेशन निकालनी थी ऑसिलेशन के क्वेश्चन में ग्राफ के थ्रू, जो कि आपको पता लगाना था कि मीन पोजीशन से ग्राफ स्टार्ट हो रहा है या कहां से ग्राफ स्टार्ट हो रहा है, और उसके बेसिस पर आपको एक्सेलरेशन निकालना था। तो सवाल आसान था, बराबर, लेकिन हमने इस पे ज्यादा फोकस किया था। और वेव्स में आप में से कई लोगों ने उस समय भी पूछा था कि सर यदि हम, सर एक बात बताओ कि ट्यूनिंग फॉर्क का सवाल आएगा तो क्या करेंगे, तो मैंने आपको क्लियरली बोला था नहीं आएगा, आप ओपन पाइप और क्लोज पाइप का कंपैरिजन करके जाना, और टेस्ट में यही सवाल पूछा भी है, ठीक है, यही ऐसे ही टाइप का सवाल था। थर्ड मोड या फिफ्थ मोड का रेशियो था, थर्ड और फिफ्थ मोड का कुछ रेशियो था, यहां पे उन्होंने दोनों का फंडामेंटल पूछ लिया। देखो एग्जैक्टली मैं फिर से वही कह रहा हूं, एग्जैक्टली सेम सवाल कभी नहीं होता है, टॉपिक का सवाल बनता है, भाई ये टॉपिक हमने आपको बोला ये करके गए आप तो अच्छा हुआ। आगे आते हैं electric charges and field. Electric charges में मैंने आपको इस बार के लिए क्लियरली बोला था गॉस लॉ को अच्छे से करके जाना। क्यों मैंने बोला था गॉस लॉ को क्यों करके जाना बोला था, याद करो मैंने बोला था कि आपको पिछले उसमें मैग्नेटिक फ्लक्स का सवाल पूछा जा चुका है, हालांकि मैग्नेटिक फ्लक्स का भी सवाल आया है यहां पे, गॉस लॉ ऑफ मैग्नेटिज्म, तो गॉस लॉ को देख के जाना। तो उन्होंने क्लियरली यही सवाल भी पूछा है, close integral E vector dot D A vector बराबर जीरो है तो इसका क्या मीनिंग है। अब जिसने गॉस लॉ पढ़ा है तो उसको तो पता है ना, बेसिक लॉ है, सवाल आया है और सबने किया भी होगा, थियरी भाई पढ़नी पड़ती है। हमने इस पे सवाल में फ्लक्स निकलवाया था, उन्होंने गॉस लॉ को थियोरेटिकली वही पूछा भाई। अब बिना थियरी पढ़े तो न्यूमेरिकल किसी ने किया ही नहीं होगा। फिर हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल की। अब पोटेंशियल में हम जो कर रहे थे, हम आपको बात कर रहे थे कि आ, ये वाला पोटेंशियल कॉन्सेंट्रिक का पोटेंशियल का मैंने सवाल आपको दिया भी था पेपर में, टेस्ट पेपर में करने के लिए, और एक सिंपल सवाल कैपेसिटर से एक्सपेक्टेड था जहां पर डाई इलेक्ट्रिक स्लैब को डालने वाला सवाल, लेकिन उन्होंने कैपेसिटर का सिंपल कॉम्बिनेशन पूछा जो कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था। उस सवाल को आप कम से कम दो से तीन बार कर चुके होंगे, क्योंकि अपने सिस्टम में वही सेम सवाल nine C nine C nine C करके है, उन्होंने थ्री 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 करके पूछा। आगे बढ़ते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी में। करंट इलेक्ट्रिसिटी में मैंने आपको क्लियरली बोला था कलर कोडिंग करके जाना, टाइम हो गया, दो साल हो गए नहीं पूछा था, और केवीएल केसीएल बेस्ड ही सवाल आएगा, इसके बाहर कुछ जाने की संभावनाएं बहुत ही कम है। आ, चर्चा अपनी व्हीटस्टोन ब्रिज और पोटेंशियोमीटर को लेकर के भी हुई थी, तब मैंने आपको बोला था कि चांसेस बहुत कम बन रहे हैं, इस बार चांसेस इन्हीं के ज्यादा बन रहे हैं। तो केवीएल के अकेले के ही बेटा दो सवाल तो इसी के आ गए, कलर कोडिंग का एक सवाल आ गया, एक सवाल, हाँ एक सवाल जो मैंने खुद ने भी आपको करवाया था थर्मल रेजिस्टेंस वाला, मैंने थियोरेटिकल सवाल करवाया था, लेकिन आपको थर्मल रेजिस्टेंस पे फॉर्मूला लिख के करवाया था कि भाई चीजों को ठंडा करना है गर्म करना है वो ध्यान से देखना। आर टी बराबर R naught one plus alpha T formula clearly लिख के दिया था during the live session also. उसी पर बेस्ड एक सवाल यहां से भी आया। करंट इलेक्ट्रिसिटी में से चार से पांच सवाल इस बार उन्होंने पूछे हैं। मूविंग चार्जेस, मूविंग चार्जेस में जब हम बात करते हैं तो हमने क्लियरली आपको बोला था, दो चीजें मैंने बोली थी यहां पर, आ, मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म में। एक तो फोर्स वाला बोला था, बी आई एल वाला, कि कंडक्टर को फोर्स या फिर फोर्स पर यूनिट लेंथ, इन दोनों में से एक बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ये मैंने आपको सवाल यहां पर एक बोला था, टू पाई डी वाला फॉर्मूला, दोनों में से एक बनने के चांसेस हैं, ये एक बात बोली थी मैंने। और दूसरा मैंने आपको जो सवाल बताया था, एक इसमें से एक आने के चांसेस की बात हुई थी अपनी, और दूसरी बात हुई थी कि वायर या जो क्या बोलते हैं उसको, कॉइल का मैग्नेटिक फील्ड का कॉम्बिनेशन, जो कॉम्बिनेशन आया है हम लोगों के सिस्टम में, मैंने जो आपको ड्यूरिंग द लेक्चर सवाल करवाया था, मैंने आपको ऐसा फिर ऐसा बना के ऐसा सवाल करवाया था। ये मेरा अपने सिस्टम का सवाल है जो मैंने आपको करवाया है, उन्होंने इस सवाल को ऐसे दिया है, उनका सवाल ऐसे ऐसे और ऐसे है, हमने ऐसे ऐसे और ऐसे वाला किया हुआ है। तो बस एक डायरेक्शन का खेल बदला है, बाकी सब कुछ सेम है। मैग्नेटिज्म एंड मैटर, इसमें से क्या आया था मैग्नेटिज्म एंड मैटर का सवाल, एक मिनट रुकना जरा, मुझे देख लेने दो, मुझे याद नहीं आ रहा है। मैंने आपको जो बताया था पहले मैं वो तो बता दूं, क्योंकि वो तो मुझे याद ही है ना। मैंने आपको प्रॉपर्टी पे ध्यान देने को बोला था, म्यूडी डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक की, और एक मैंने इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन पे ध्यान देने को बोला था इस बार, क्योंकि ये नहीं आए हैं, काफी टाइम हो गया है। और इस बार जो अपना सवाल आया है मैग्नेटिज्म एंड मैटर का, कहां गया मैग्नेटिज्म एंड मैटर का सवाल, क्यों नहीं दिख रहा मेरे को? था ना एक तो थियोरेटिकल सवाल कुछ तो भी था, हाँ टॉर्क वाला रह गया, तभी मैं बोलूं कौन सा कुछ तो भी छूट रहा है हमारा, कुछ तो भी छूट रहा है। टॉर्क वाला सवाल, हाँ टॉर्क वाला सवाल जो हमने बोला था आपको, टॉर्क, और यही सेम सवाल पूछा भी था आपको मैंने, टॉर्क वाला कि एक मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर, तो वही ये वाला तो आ गया, वो प्रॉपर्टीज इंटेंसिटी नहीं आई।
ये दो टॉपिक पे सवाल नहीं आया था, ये वाला आ चुका था। हम बात करते हैं ईएमआई के बारे में। ईएमआई में अगेन फ्लक्स और एनर्जी का मैंने आपको बोला था, एनर्जी, और एक चीज और बोली थी मैंने, ई बराबर हाफ बी, आ, क्या था वो, हाँ half B omega R square वाला। तीन चीजें बताई थी, तीन में से उन्होंने दो पे कवर कर लिया, ये और ये, ये, ये नहीं करा। एनर्जी इंडक्टर की एनर्जी सिंपल वाला। हालांकि मैंने इसमें एक और टॉपिक बोला था, क्या बोला था, टोटल फ्लक्स बराबर एल आई या एम आई, इस पर सवाल भी बन सकता है, ये पॉसिबिलिटी थी क्योंकि चैप्टर बड़ा है तो इसमें से ज्यादा सवाल एक्सपेक्टेड थे, लेकिन उन्होंने ये दो टॉपिक कवर किए, ये और ये छूटे हैं तो ये अगले बार एक्सपेक्टेड है, जाहिर सी बात है 2024 में फिर इसी पर सवाल आएगा, देख लेना। क्या बात है सर, मैंने ग्रेविटेशन चैप्टर छूटा गया क्या बीच में से कहीं? हाँ तभी मैं बोलूं यार ग्रेविटेशन सा कम क्यों लग रहा है। चलो ग्रेविटेशन का भी मैं लिख देता हूं, यहीं पे लिख देता हूं। ग्रेविटेशन में मैंने क्या बोला था आपको, ग्रेविटेशन में मैंने आपको क्लियरली बोला था एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी नहीं आएगा, मतलब नहीं आएगा। क्या आएगा, तो मैंने बोला था आपको टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट, मतलब सैटेलाइट को अच्छे से देख के जाना, पूरा सवाल सैटेलाइट पर बेस्ड ही आने की पूरी पूरी संभावना है। एक सवाल और आया था इसमें, दो सवाल जो आए थे मुझे एक्सपेक्टेड था टाइम ऑफ पीरियड का आएगा, वो आ चुका था सवाल। एक और सवाल आया था इसमें पोटेंशियल से रिलेटेड, हालांकि ऐसा ही सवाल इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड में, ये एक और सवाल रह गया हमारा जो हम क्या सा था, पोटेंशियल वाला, फील्ड जीरो पोटेंशियल निकालना है डाइपोल वाला, ठीक है। एक पोटेंशियल का यहां पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का भी सवाल एक आया था। तो देखो ये ऑप्शन भी है आपके पास, अभी उन पे हमने चर्चा नहीं करी थी। नाउ रे ऑप्टिक्स के बारे में हम बात करते हैं। रे ऑप्टिक्स में मैंने आपको जो चीजें बताई थी, एक तो मैंने बताया था आपको चश्मा, चश्मा वाला सवाल कि चश्मा लगाते हैं कौन सा क्या, क्या होगा, और combination of lenses, combination of lenses, ठीक है, ये दो बताए थे। आ, इसका सवाल नहीं आया, लेकिन इसी के दो सवाल डायरेक्ट आ गए। अब भाई दो टॉपिक बताए थे, कर ही होंगे ना आपने। वेव ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स में मैंने आपको बोला था भाई वाईडीएसई को देख के ही जाना, छोड़ना मत। और जो सवाल मैंने यहां पर करवाया था एंगुलर विड्थ वाला, याद आ रहा है कुछ एंगुलर विड्थ वाला? एंगुलर विड्थ का एक सवाल करवाया था, थीटा बराबर लैम्बडा अपॉन ए। सवाल इसी पर था, लेकिन थियरी थी कि लैम्बडा बढ़ाने पर एंगुलर विड्थ कम होती है, ज्यादा होती है, या स्लिट को पर्दे के पास, सोर्स को पर्दे के पास में मूव कराते हैं तो क्या होता है, वो थियोरेटिकल सवाल पूछा था। तो मतलब यहां पर भी ये सवाल आपका सेम कवर हो चुका था। आगे बढ़ते हैं। ड्वेल नेचर में बताने लायक कुछ होता ही नहीं है। ड्वेल नेचर में मैंने जो दो चीजें आपको बोली थी, क्या बोली थी? एक तो भैया देखो, आइंस्टाइन की इक्वेशन पे सवाल ना आए ऐसा होता ही नहीं है, तो ये तो आ ही गया था, ये तो सबका ही आना है। दूसरा सवाल मैंने आपको बोला था यहाँ पे पार्टिकल से रिलेटेड एनर्जी एंड वेवलेंथ के रिलेशन याद करना, मैंने आपको बोला था इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन सबका कर लेना भाई, जितने मैंने चीजें बताई हैं, अल्फा पार्टिकल किसी का भी मत छोड़ के आना, ठीक है। अभी भी एक चैप्टर बीच में से शायद मिसिंग हुआ है क्या? हाँ, दो चैप्टर बीच में फिर छोड़ा है मैं। कौन कौन से? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और एसी, लेकिन उनको मैं लास्ट में लिख दूंगा, कोई बात नहीं। ड्वेल नेचर के बाद में हम बात करते हैं एटम्स। एटम्स में मैंने क्या बोला था? एक तो रेडियस करके जाना, मैंने खुद ने सवाल पूछा था आपको पेपर में क्या कि सेकंड ऑर्बिट की रेडियस इतनी है तो थर्ड ऑर्बिट की कितनी होगी। एग्जामिनर ने सवाल क्या पूछा, फर्स्ट ऑर्बिट की इतनी है तो थर्ड की कितनी होगी। ये तो सवाल मैच कर गया। और दूसरा मैंने आपको हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम पे सीरीज बोली थी कि भैया हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की सीरीज करके जाना, वही लाइमन बामर वाली सवाल पूछेंगे, तो वो उन्होंने पूछ भी लिया। फिर आगे बढ़ते हैं न्यूक्लियाई। न्यूक्लियाई में हम लोगों ने इस बार वही हाफ लाइफ प्रेडिक्ट करी थी, इक्वेशन प्रेडिक्ट नहीं करी थी। इक्वेशन जो होती है ना कि अल्फा डिके कर दिया, बीटा डिके कर दिया, नहीं, सीधा वाला सवाल प्रेडिक्ट किया, एक ही प्रेडिक्ट किया था। सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर में से लॉजिक गेट को करना ही था और कॉम्बिनेशन वाला। लॉजिक गेट पे हम दो एक्सपेक्ट कर रहे थे, दो में से एक या तो वेव फॉर्म, या तो वो वेव फॉर्म बोलेंगे या कॉम्बाइन करेंगे गेट को। तो उन्होंने कंबाइन कॉम्बिनेशन पे सवाल पूछ लिया, वेव फॉर्म पे नहीं पूछा है इस बार। फिर उन्होंने जो डिवाइसेस थे आपके, डिवाइसेस पर थियोरेटिकल सवाल पूछा है, पीएन जंक्शन डायोड नहीं पूछा है, और रेक्टिफायर का आउटपुट, ये सवाल थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स हो गया, क्योंकि ये सवाल में आ, क्या होता था, पहले एक चैप्टर हुआ करता था कम्युनिकेशन सिस्टम, और मैं कभी-कभी टाइम पास में भी थियरी में बताया हूंगा आपको कि जो हमारा मोबाइल चार्जर कैसे काम करता है। मैंने एक लेक्चर, मतलब चलते हुए लेक्चर में बताया हुआ है, कभी लाइव में नहीं बताया था क्योंकि उतना टाइम नहीं था मेरे पास, कि एसी कंपोनेंट्स को हटाने के लिए कौन यूज किया जाता है, वो भी मैंने बताया हुआ। तो वो वहां से एक अब रह गया कौन सा, ईएम वेव। तो सेकंड लाइव का पहला सवाल था ईबीसी वाला, याद आ रहा है? मैंने बोला था इसमें दो चीजें बनती हैं, एक तो मैग्नीट्यूड वाला और डायरेक्शन वाला। तो ये सवाल एज इट इज आ चुका है। और एक सवाल हमने प्रॉपर्टी से रिलेटेड बोला था, प्रॉपर्टीज पे सवाल नहीं आया, ये वाला आ चुका है आपका। और कौन सा रह गया, एसी। एसी में हमने आपको ट्रांसफार्मर करने को बोला था क्योंकि बहुत टाइम हो गया ट्रांसफार्मर का सवाल नहीं आया था। अच्छा, एसी का मुझे लगता है मैंने पहले ही बता दिया था, है ना?
हाँ, रेजोनेंस और वो सारी चीजें यहां पे बता चुका था, तभी मैंने इसको छोड़ा था। दूसरा मैंने रेजोनेंस का बोल दिया था आपको, और तीसरा आरएलसी सर्किट का सीधा सिंपल करंट से रिलेटेड कुछ तो भी पूछ लेंगे, ये चीजें बोली थी। इतनी चीजें बोली थी और उतनी की उतनी सारी की सारी आई हैं। अब देखो मैं कोई हंड्रेड परसेंट ये नहीं कह रहा हूं कि पूरा का पूरा मैंने जो दो लाइव सेशन में लिया वही की वही पूरा आ गया। हाँ, एक दो जगह मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा बताया, जैसे मैंने बोला वेवफॉर्म या कॉम्बिनेशन में से आएगा तो सिर्फ कॉम्बिनेशन वाला आया, वेवफॉर्म वाला नहीं आया, तो कोई ना कोई एक ही आने वाला था। अब यहां पे मैंने तीन टॉपिक बताए, तीनों की तीनों आ गए। यहां पर ईबीसी और प्लस प्रॉपर्टीज बताई थी, प्रॉपर्टीज पे नहीं आया इस बार। फिर यहां पर ये चश्मे वाला सवाल नहीं आया, यहां पर फ्लक्स वाला नहीं आया। ये सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूं जो मैंने दो लाइव सेशन लिए थे, और यहां पर ये वाला सवाल, ठीक है। और कहां कहां पर क्या नहीं आया हमारा, यहां पर हमने पोटेंशियल को नहीं प्रेडिक्ट किया था, यहां पर डिग्री ऑफ फ्रीडम का नहीं आया, और कौन सा नहीं आया, और पूरा आ चुका है, ठीक है। चलो तो अब मैं यहां पर सॉल्यूशन स्टार्ट कर देता हूं बेटा question paper का, ठीक है। In a series LCR circuit inductance L दिया गया है, कैपेसिटेंस C दिया गया है, रेजिस्टेंस दिया गया है, frequency at which resonance occur L बराबर होता है one upon two pi under the root of L C, तो one upon two into three point one four into under root L कितना है दस मिली हेनरी मतलब माइनस थ्री, और बेटा सी कितना है वन और माइक्रो मतलब ten to the power minus six. अब जरा देखते हैं, दस एक कटेगा दो, छह आठ, आठ का रूट माइनस फोर ऊपर जाएगा तो एक दो तीन चार जीरो बनाएंगे, तो L बराबर कितना आ जाएगा एक दो तीन चार जीरो ऊपर, और नीचे कितना है ये सिक्स पॉइंट समथिंग, यही है ना, देख लो भाई सिक्स पॉइंट टू एट, इससे डिवाइड करना है तो भैया कितना आएगा, सात एक कम करेंगे, सात एक कम सात, तीन जीरो, सात चौक अट्ठाईस, सात पंच पैंतीस के आसपास मान लो, क्योंकि ये सात से छोटा, छह छह पंजे तीस, कुछ कुछ वैसा ही हो रहा है, तो वन फाइव के आसपास, और कितनी जीरो बच रही है दो, तो पंद्रह सौ हर्ट्ज के आसपास का आंसर होना चाहिए। यस और नो। फ्रीक्वेंसी यहां पर कौन सा मैच करेगा 1.59 किलो हर्ट्ज, कौन सा मैच करेगा 1.59 किलो हर्ट्ज, ठीक है। ये मेरा पूरा एनालिसिस है यहां पर। अब आगे सवाल फटाफट फटाफट करते हैं। ये सवाल देखिए कौन सा है, केवीएल। अब यहां पर इस सर्किट को यदि रीड्रॉ करते हो आप तो देखो ये दो बैटरी बनाई है ना, ये दो बैटरी क्या है, एक छोटी डंडी बड़ी डंडी, फिर बड़ी डंडी फिर छोटी डंडी, ये माइनस ये प्लस ये प्लस ये माइनस, ये है दस ये है पांच। तो भैया इन दो को क्यों बनाऊं मैं, एक ही रख लेता हूं। कौन सी, ये और ये, कितने की हो गई, पांच वोल्ट की, खत्म। अब इसमें आगे क्या है, यहां पर एक रेजिस्टेंस है, यहां पर एक रेजिस्टेंस है, यहां पर एक रेजिस्टेंस है, ये है एक ओम का, ये है दो ओम का और ये है सात ओम का। सही बात है, देख लो करंट कितना आएगा फिर, करंट I बराबर आएगा बैटरी टोटल पांच और सात और दो तीन दस, तो पॉइंट फाइव एम्पियर। अब पॉइंट फाइव एम्पियर के एक, एक ही ऑप्शन है, तो ये करंट देखो इस सर्किट में कैसे फ्लो होगा, यहां से ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, बराबर। ये वाला पॉइंट है ए, ये वाला पॉइंट है बी, और यहां पर बीच में एक ई पॉइंट और था, तो ए से बी थ्रू ई। पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो गया, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ी। यस और नो। अगला सवाल, ये सवाल कहां मिट गया तब तक, इसमें एक्चुअली क्या है रुको देखते हैं, बाकी तो कहीं कुछ नहीं हुआ ना। हाँ बाकी सवाल तो हैं भाई यहां पे, ठीक है। यहां पर यह बोला गया है कि सवाल क्या है मैं आपको पर, बता देता हूं। सवाल पता नहीं कहां गायब हो गया, भाग जाता है बीच बीच में अचानक ही। यदि गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन जीरो है तो आर की वैल्यू क्या आएगी। सवाल क्या है, if deflection in galvanometer is zero then R कितना होगा, ये है, ठीक है। पेपर आपके पास होगा, मैंने आपको बताया। अब गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन जीरो है, इसका मतलब नो करंट फ्लो, बराबर, एक सिंपल कॉन्सेप्ट होता है। और नो करंट फ्लो इसका मतलब ये हो गया यहां पर आपका ओपन सर्किट, और ओपन सर्किट हो गया मतलब ये जो पूरा दो वोल्ट है वही यहां पर भी आएगा। क्यों, इसे मैं जीरो मानूंगा, यस और नो। तो ये पूरा का पूरा दो वोल्ट पैरेलल में होने के कारण इसके अक्रॉस आ जाएगा, दो आ गया। अब सोचो दस में से दो यहां गया तो यहां पर कितना आएगा, तो यहां आएगा आपका आठ वोल्ट, और आठ वोल्ट किसके अक्रॉस लग रहा है, चार सौ ओम के अक्रॉस, बराबर। तो अब इससे आपका करंट मिल जाएगा, तो करंट कितना आएगा भाई, आई बराबर वी बाई आर, सही है। तो कितना आएगा ये बताओ, बोलो, सिंपल लॉजिक है। ये करंट आ गया। अब आपको यहां पर क्या चाहिए, आर, तो आर बराबर आएगा V बाई आई, और वी कितना है 2 वोल्ट और करंट कितना है एट बाई फोर हंड्रेड, तो यहां से आंसर आ जाएगा 100 ओम। लॉजिक है, क्लियर, सिंपल सवाल है। समझ में आया कि बाउंसर लगा? समझ में आया कि बाउंसर लगा भाई? देखो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन जीरो है, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन जीरो है मतलब इसमें से करंट ही फ्लो नहीं हो रहा। करंट फ्लो नहीं हो रहा मतलब डेफिनेटली ये ओपन सर्किट है। क्यों? यहां पर कुछ भी कनेक्टेड नहीं है, करंट इधर जा ही नहीं रहा, पूरा करंट यहीं से घूम के पूरा करंट यहीं जा रहा है। इसका मीनिंग ये है कि पूरा करंट यहां से चल के ऐसे ही आ रहा है। तो ये जो 2 वोल्ट है वो पूरा का पूरा यहीं मिल जाएगा। ये 2 वोल्ट यहां मिला मतलब 10 में से 2 यहां आ गए, तो इस वाले रेजिस्टेंस के अक्रॉस 8 वोल्ट बचेगा। ठीक है, 8 वोल्ट 400 ओम के अक्रॉस मतलब इसमें से करंट मिल जाएगा आपको कितना, 8/400। अब यदि करंट यही आएगा, करंट सेम, तो यहां पर पोटेंशियल V बराबर I R, तो R बराबर आएगा V बाई I। V आपका 2 वोल्ट और करंट आठ बटे चार सौ, सॉल्व किया 100 ओम। चार ऑप्शन दिए गए थे, 50, 100, 200 और 400। चार ऑप्शन क्या क्या दिए गए थे, 50 ohm, 100 ohm, 200 ohm and 400 ohm. चलो अगले सवाल पे मैं मूव ऑन करता हूं। पीपीटी चेंज कर दी है मैंने, करवा दी है मतलब। क्वेश्चन कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है, केटीजी है। The temperature of a gas is minus 50 degree Celsius. To what temperature the gas should be heated so that the RMS speed is increased by 3 times? तो RMS speed का टेम्परेचर से क्या रिलेशन है भैया? तो VRMS जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्क्वायर रूट ऑफ टेम्परेचर के। ओके, यहां पर टेम्परेचर में क्या ध्यान रखना है कि ये किसमें लेना है, केल्विन में लेना है। ओके, तो अब स्पीड को इंक्रीज करना है 3 टाइम्स, इंक्रीज करना है कितने टाइम्स, 3 टाइम्स। और एक पॉइंट जो मैं हमेशा आपको बोलता हूं वो है बाई और 2 का फर्क। यही खेल था बस इसमें। मैं आपको बता दूं, कई लोगों ने किया होगा V upon three V equal to square root of दो सौ माइनस फिफ्टी मतलब दो सौ तिहत्तर में से गए तो ये आएगा 223 अपॉन टी। कई लोगों ने इसको ऐसे किया होगा, स्क्वायर करेंगे v से v कटेगा, one by nine equal to two two three upon T, तो t बराबर आ गया दो सौ तेईस इंटू नौ बराबर, मतलब 2230 में से गए 223, तो ये आ गया 9, 2009 क्या केल्विन में आ गया। तो ये तो मैच ही नहीं कर रहा, मतलब जाहिर सी बात है कि आप लोग समझ चुके हैं कि ये गलत है। क्यों? इंक्रीज बाई है, मतलब आपके पास में बनेगा V upon four V, increase by three times, increased by three times, three times बढ़ा दिया गया है। तो equal to square root of 223 upon T. So काट पीट के स्क्वायर करेंगे तो टी बराबर आएगा 223 इंटू सिक्सटीन। कितना आंसर बन रहा है बेटा? 16 की टेबल ले लो, सोलह बत्तीस अड़तालीस आठ चार, सोलह बत्तीस और चार छत्तीस तीन, सोलह बत्तीस तैतीस चौंतीस पैंतीस। ये आ गया आपका टेम्परेचर केल्विन में। ऑप्शन में ये नहीं दिख रहा है। डिग्री सेल्सियस वाला लेंगे तो 273 आपको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। यहां 5 आएगा, यहां कितना आएगा 3 और 6 9, यहां 4 2 2, 3295 degree Celsius. That's the answer, खत्म। क्लियर? तो ये बाई और टू पे ध्यान रखने को जो मैं हमेशा बोलता हूं पेपर में, ये छोटी-छोटी चीजें होती हैं, ठीक है। इंक्रीज टू लिखते तो ये थ्री वी वाला होता, ये गलत है, ये समझ में आया। बाई और टू का फर्क सवालों में ध्यान देना होता है। अगला सवाल देखो कौन सा सवाल आ रहा है यहां पर, एकदम आसान सा सवाल है, सिस्टम आ, क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ गायरेशन का सवाल। The ratio of the ratio of radius of gyration of solid sphere of mass capital M and radius capital R about its own axis to the radius of gyration of the thin hollow sphere. देखो यहां पर है सॉलिड स्फीयर और यहां पर है hollow sphere of same mass and radius about its own axis. तो ऊपर कौन है? सॉलिड है, नीचे कौन है? हॉलो है। यस और नो? तो भैया सॉलिड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है? Two by five M R square होता है। और हॉलो का कितना होता है? Two by three M R square होता है। यस और नो? यही होता है ना? गलत। कितना होता है? कई लोगों को लगा कि नहीं ये नहीं होता करके, नहीं रे भाई ध्यान दो। और रेडियस ऑफ गायरेशन क्या होती है? तो रेडियस ऑफ गायरेशन होती है under the root of I by M. Yes, तो हमें चाहिए के सॉलिड अपॉन के हॉलो।
सो कितना आएगा भाई? Under the root of two by five M R square whole divided by M under the root of two by three M R square upon M. तो यहां पर देखो एम से एम कट जाएगा, ये यहां पर कट जाएगा, ये यहां पर कट जाएगा। Your answer is root three by five. और रूट थ्री बाई फाइव कहीं नहीं है तो हमें यही आंसर लगाना पड़ेगा। मतलब वास्तविकता में उन्होंने यदि मोमेंट ऑफ इनर्शिया का रेशियो पूछा होता तो तीन बटे पांच आ जाता था, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं, कई बार चीजें ऐसी रहती हैं। मतलब ये सवाल बोनस हो सकता है, बोनस हो सकता है, हो सकता है क्यों कह रहा हूं, होगा ही क्यों नहीं कह रहा हूं, क्योंकि भैया आप एनटीए वालों को जानते हो, वो कहेंगे रूट थ्री और रूट फाइव नहीं दिख रहा तो तीन बटे पांच लगा देते, क्या दिक्कत था भाई तुमको, क्या क्या बिगड़ रहा था तुम्हारा, है कि नहीं, कह तो सकते थे। और कोई ऑप्शन यहां पर है नहीं कि जो पॉइंट वगैरह में देखा जाए कि भैया रूट थ्री को आपने लिखा वन पॉइंट सेवन थ्री टू और फाइव को क्या लिखोगे, टू पॉइंट टू लिखोगे, यही लिखोगे ना, फाइव का स्क्वायर रूट। चलो इसमें कोई पॉसिबिलिटी दिख रही है क्या, चलो वन पॉइंट सेवन को ऐसे ही रहने देते हैं, पॉइंट से पॉइंट हटाया, सत्रह बटे बाईस हो गया। तो देखो पांच से लगभग डिवाइड करोगे तो वो आंसर चल जाएगा, इसलिए मैं कह रहा हूं आपको चार चौका सोलह, चार पंजे बीस, तो फोर बाई फाइव वो भी यहां पर नहीं है कहीं, फोर पॉइंट समथिंग और फाइव पॉइंट समथिंग वाला तो वो भी नहीं है कहीं यहां पर, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि भाई मान सकते हैं यही आंसर माना गया हो सकता है। अगला सवाल देखो, कार्नोट इंजन। सवाल कौन सा है? Carnot engine has an efficiency of 50% when its source is at temperature of 327 degree Celsius. The temperature of the sink is. तो कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है? One minus temperature of sink upon temperature of source. Yes और नो? इनटू हंड्रेड भी लिखना चाहिए वैसे देखा जाए तो, लेकिन यहां पर अगेन वही टेम्परेचर किसमें होंगे? कैल्विन में। ये छोटी-छोटी बातें होती हैं जिन्हें यदि आप ध्यान रखोगे तो प्रॉब्लम नहीं होगी, और ध्यान नहीं रखोगे तो फिर बहुत प्रॉब्लम होनी है भाई। ये एफिशिएंसी है फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी बराबर आएगा one minus temperature of sink पूछा है और सोर्स का कितना दिया है थ्री ट्वेंटी सेवन डिग्री, तो तीन सौ सत्ताईस और दो सौ तिहत्तर कितना आएगा, तीन सौ और तीन सौ छह सौ आएगा यहां पर, इंटू हंड्रेड हम कर लेते हैं। फिफ्टी से काटोगे ये कटेगा दो बार, दो आएगा इधर में, तो one by two equal to one minus T by six hundred.
यहां पर इसे सॉल्व करते हैं बेटा, तो कितना हो जाएगा, इसको इधर इसको इधर, तो T by six hundred equal to one by two, तो T बराबर <coughs> आ रहा है 300 केल्विन, दैट इज T बराबर आ जाएगा 27 डिग्री सेल्सियस। सवाल देखो कितना आसान सवाल है। तो पेपर भैया इस बार कंपैरेटिवली इजी है, इसको मैं बार-बार आपको दोहरा रहा हूं, कंपैरेटिवली इजी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। A bullet is fired from a gun at the speed of 280 meter per second in the direction of 30 degree above the horizontal. ये ध्यान से पढ़ना था, क्यों? रीजन 2022 के पेपर में आर का सवाल आया था तो उन्होंने एंगल वर्टिकल से दिया था, तब भी बहुत सारे बच्चों से वो सिंपल सवाल ही गलत हुआ था। ठीक है, यहां पर क्या पूछा है, the maximum height attained by the bullet, bullet का मैक्सिमम हाइट क्या होगा, जी की वैल्यू 9.8 लेनी है। नहीं पढ़ना भाई इस चक्कर में, आप सीधा एच मैक्सिमम का फॉर्मूला लिखिए, U square sine square theta upon two G. ठीक है, चलो यू कितना दिया है, 280 इंटू 280 साइन थीटा, तो साइन 30 की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो वन बाई टू का square upon two into nine point eight की जगह मैं 10 मान लूं क्या, थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट से आंसर निकाल सकते हैं क्या? देखो ये छोटी छोटी चीजें हैं, क्योंकि देखो दो क्लोज आंसर यही वाले दो क्लोज है, बाकी तो दूर है। यदि इसमें आता है तो मैं चेक कर लूंगा भाई एक बार और क्या दिक्कत है, लेकिन जबरदस्ती क्यों उलझना है। तो इसको काटोगे तो देखो ये बचेगा 140, ये भी बचेगा 140, और एक जीरो से एक जीरो कटेगी, दो से काटोगे तो ये 70 बचेगा, बराबर। So what you are getting, you are getting 40 into seven zero, zero सच्चौक अट्ठाईस, दो सात और दो नौ, नौ सौ अस्सी आ रहा है, मतलब हजार वाला आंसर होगा, खत्म। ऑलवेज फोकस। देखो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यही दिमाग लगाना होता है। पर सर मान लो इसके पास में कहीं पहुंच जाता तो 2900 आ जाता तो हाँ तो, तो करना पड़ता ना, लेकिन नहीं आया ना, नहीं आया ना, तो क्यों टेंशन लेनी है। तो इससे क्या हुई, कैलकुलेशन काफी जल्दी हो गई 10 करने की वजह से। ये चीजें ध्यान होनी चाहिए और यही एक एवरेज स्टूडेंट को अलग करती है, यही एक स्मार्ट माइंड को अलग करती है। दोनों में डिफरेंशिएबिलिटी यहीं से बनती है। ठीक है, अब हम एज अ टीचर आपको बताते हैं, लेकिन क्या होता है एग्जाम में ध्यान नहीं जाता इन छोटी छोटी चीजों पे कि भाई देखो चार ऑप्शन है, चार में से दो तो बहुत, तीन तो एकदम दूर है, एक चौथाई तो किसी के पास आ रहा है, नहीं आया तो कौन सी ऐसी बहुत लंबी कैलकुलेशन फिर तो करनी पड़ती ना, लेकिन ये तो जल्दी हो गई।
यस और नो? और मैंने तो उल्टा लिख दिया फोर्टीन इंटू सेवन जीरो, मैं तो सीधा फोर्टीन सेवन या नाइनटी एट ही बोलता सीधा। टेबल तो आनी चाहिए ना इतनी पच्चीस तीस तक। अगले सवाल पे आ जाओ, देखो क्या बोल रहा है। An electric dipole is placed at an angle of 30 degree with an electric field of intensity. ये आपके इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन है और E बराबर दे रखा है two into ten to the power five और यहां पर आपने एक डाइपोल को रखा है ऐसे, ये P वेक्टर हो गया और ये वाला एंगल है 30 डिग्री का। It experiences a torque equal to 4 newton metre. तो भैया टॉर्क जब इलेक्ट्रिक डाइपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं या मैग्नेटिक डाइपोल को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, वैसे ही चलता है, सेम एनालॉजी है। तो टाउ बराबर आएगा पी ई साइन थीटा, मैंने मैग्नीट्यूड ही लिखा है, डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं है। और P को क्या लिख सकता हूं, Q इंटू टू एल लिखते हैं हम, याद है, और E और sine theta. Now put the values, torque कितना दिया गया है चार, चार्ज यहां पर पूछा गया है, calculate the magnitude of charge on the dipole. तो चार्ज ऑन द डाइपोल तो वैसे नेट चार्ज जीरो होता है, किसी भी एक का चार्ज लिखा जाता है। लेंथ कितनी है डाइपोल की, if the dipole length is two centimetre, तो टू सेंटीमीटर मतलब ten to the power minus two metre. Electric field है भैया two into ten to the power five और थीटा थर्टी डिग्री मतलब वन बाई टू। चलो क्या काट सकते हो यहां पे, काटो, दो से दो कैंसिल हो जाएगा और ये यहां पर थ्री बनाएगा और इसको काटोगे तो ये दो आएगा, तो Q बराबर आएगा two into ten to the power minus three coulomb, तो two milli coulomb option number three में क्लियर कट दिख रहा है। कितना आसान है, यही तो टाइप है पेपर का, ऐसा ही पेपर मिलता है बेटा। स्टेटमेंट वाइज सवाल देखो कहां से है ये। Photovoltaic device can convert optical radiation into electricity. बच्चा बच्चा जानता है, वैसे भी आजकल देखो सोलार एनर्जी से रिलेटेड बहुत ज्यादा चर्चा चल रही है, तो शायद उस वजह से सवाल उन्होंने पूछा हो। Photovoltaic device can convert optical radiation into electricity. आज एनर्जी की बहुत आवश्यकता है, सोलार की तरफ, विंड एनर्जी की तरफ लोग देख रहे हैं एक new energy, renewable source of energy की तरह से, तो शायद उस वजह से, पता नहीं, बट ऑप्शन तो ट्रू है। Statement two, Zener diode is design to operate under reverse bias in breakdown region, ये स्टेटमेंट भी ट्रू है। ये कुछ कुछ ऐसा लग रहा है कि आपको ज्ञान की प्राप्ति हो जाए, इसलिए दोनों स्टेटमेंट ट्रू दे दिए, तो both statement one and two are correct. मेरे पास जो कोड है वो एफ सिक्स है, मैं आपको बता चुका हूं। आपके यहां पे ऑप्शन ऊपर नीचे कुछ भी हो सकते हैं, तो इनको ध्यान से देखें भाई।
अगला सवाल देखो, हाँ भाई, the errors in the measurements which arise due to unpredictable fluctuation in temperature and voltage supply. क्या होता है? ऐसे ऐसे एरर जिनके बारे में हम कुछ नहीं जानते। हवा तेज चल गई, बिजली गिर गई, धूप आ गई, ये हो गया वो हो गया, रैंडम, कुछ नहीं पता, आंधी आ गई, तूफान आ गया, हवा चल गई, बिजली गिर गई, सूरज के मन में आया कि मैं अब तेज चमकूंगा, सूरज के मन में आया कि मैं नहीं चमकूंगा, है ना। रैंडम एरर जिनके बारे में हमें पता नहीं चल रहा है, random errors, random errors. The ratio of frequencies of fundamental harmonics produced by an open pipe to that of closed pipe. तो भैया ओपन का मतलब ये वाला ओपन होता है और क्लोज का मतलब ये होता है, नहीं तो कोई और सोच ले कुछ तो भी। ये ऐसे और इसमें ये ऐसे बनता है। तो किसका पूछा? Ratio of frequencies of fundamental. तो भैया फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ऑफ क्लोज क्या आती है? क्लोज की आती है V by फोर एल और ओपन की आती है V by two L. सवाल में ध्यान से पढ़ना, पहले कौन लिखा है, an open pipe to that of close pipe, क्योंकि देखो ऑप्शन देखो two raise to one, one raise to three, three raise to one, one raise to three, one raise to two. तो मतलब आपको चाहिए एनओ अपॉन एन सी। पढ़िए ध्यान से, ये आएगा V by two L whole divided by V by four L. काटा पीटी करो, your answer will be two by one, और टू बाई वन आपको ऑप्शन नंबर वन में ही दे रखा है। यस और नो, सिंपल कहानी वही है बेटा, ध्यान नजर हटी दुर्घटना घटी, दोनों ऑप्शन दे रखे हैं। हो सकता है आप में से किसी का वन बाई टू आ गया और ये सिली मिस्टेक है, इसे सिली मिस्टेक की कैटेगरी में गिना जाता है। आपने सवाल को ध्यान से नहीं पढ़ा, गलती किसकी है, टीचर की क्या आपकी? आपकी। साल भर बोला जाता है कि ध्यान से सवालों को पढ़ो। The net magnetic flux through any closed surface is, क्या है ये? Gauss law for magnetism, close integral B vector dot A vector बराबर जीरो। तो क्या आएगा आंसर में? आंसर में आएगा भैया जीरो, सिंपल। अगला देखिए, the work function of caesium, potassium and sodium, dual nature का सवाल है। तो भैया वर्क फंक्शन दिया है सीजियम का 2.14, वर्क फंक्शन पोटेशियम का दिया गया है सेकंड नंबर वाला 2.3 और सोडियम का दिया गया है 2.75।
क्या सवाल पूछा उसने? If incident electromagnetic radiation has incident energy 2.2 electron volt या 2.20 ले लो, which of these photosensitive surface may emit photoelectron? तो भैया फोटो इलेक्ट्रॉन एमिट होने की कंडीशन होती है कि इंसिडेंट एनर्जी वर्क फंक्शन से क्या होनी चाहिए, बड़ी। मैंने वर्क फंक्शन को यहां पे डब्ल्यू लिखा है, कोई बात नहीं, मैं फाई कर देता हूं, ठीक है, अब तो खुश। तो इंसिडेंट एनर्जी वर्क फंक्शन से बड़ी होनी चाहिए। तो अब यहां पर देखिए ये ये तो इससे बड़े हैं, मतलब एकमात्र ऑप्शन सीजियम में से बड़ी है। Incident energy work function caesium के वर्क फंक्शन से सिर्फ बड़ी है, बाकी दो से छोटी है, मतलब सीजियम से तो फोटो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, बाकी किसी से नहीं निकलेंगे। क्लियर बात है। Caesium only is the answer, खत्म सवाल। अब ये कहां कैलकुलेशन करनी है बताओ। अब ये आइंस्टाइन की फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की इक्वेशन पे सिंपल सा सवाल है, एकदम सिंपलेस्ट क्वेश्चन आप इसे कह सकते हो। हाँ भाई, the minimum wavelength of X-ray produced by an electron accelerated through potential difference of V volts is proportional to. अब ये सवाल को आप समझिए कैसे हम लाएंगे। The minimum wavelength of X-rays produced by an electron accelerated through a potential difference of V volt, ये है यहां पर। क्या आएगा आंसर, क्या लगता है? देखो भैया, एनर्जी बराबर होती है एच न्यू, एनर्जी को लिखा जा सकता है एच सी अपॉन लैम्बडा, लेकिन एनर्जी कहां से आ रही है? इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट किया है वी वोल्ट से, तो Q इंटू we बराबर एच सी अपॉन लैम्बडा। तो आपसे क्या पूछा है, लैम्बडा v के किस के किस प्रकार से प्रोपोर्शनल है। तो भैया क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो लैम्बडा बराबर आएगा H C upon E V, तो लैम्बडा प्रोपोर्शनल टू आ गया one by V. So simply answer आ गया ऑप्शन नंबर वन। और मैंने इसमें आपको अल्फा पार्टिकल, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन सबके वैल्यू के साथ में याद करने को भी बोला था। एक्सरे क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से, ध्यान रखिए एक्सरेज क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से, इसलिए ये फॉर्मूला लग रहा है। इसलिए यहां पर हम वो वाला फॉर्मूला नहीं लगाएंगे मोमेंटम वाला जो लगाते हैं। क्यों नहीं लगा रहे हैं? क्योंकि ये पार्टिकल नहीं है। पर सर इलेक्ट्रॉन तो पार्टिकल है, तो भाई इलेक्ट्रॉन पार्टिकल है, उसकी एनर्जी तो क्यू इंटू वी रहेगी ना, वो तो आप सभी जगह वही रखते हो, लेकिन उसके सामने वाली जो वेवलेंथ है वो तो यहीं से आएगी। यस और नो? सिंपल।
हाँ, अब किसी के दिमाग में आया होगा लैम्बडा बराबर sir H upon under the root of two M K, तो यहां पर सुन लो क्या हो रहा है ना, यहां पे जो वेवलेंथ निकल के आ रही है वो पार्टिकल की आ रही है, जबकि यहां किसकी पूछी है, एक्सरे की पूछी है, जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, इसलिए ये फॉर्मूला नहीं लग रहा है। के को आप क्यू इंटू वी लिख के, हो सकता है किसी के मन में यही आया होगा। क्यों? सर ने लाइव में दो दिन पहले तो बताया था, तो यही लगा के आ गए हम लोग। अब देखो, अब ये तो कॉमन सेंस खुद को भी तो लगाना पड़ेगा ना भाई, कुछ तो भी, ठीक है। चलो कितने सवाल कर दिए हम लोगों ने, काफी कर लिए होंगे लगता है। चलो आगे बढ़ते हैं सवाल पे। 12 volt 60 watt, 60 watt lamp is connected to the secondary of a step down transformer whose primary is connected to AC mains of 220 volt supply, assuming the transfer transformer to be ideal, मतलब इनपुट पावर बराबर output power. What is the current in the primary winding? Primary winding में करंट, तो भैया मैंने क्या बताया, P इनपुट बराबर P आउटपुट, मतलब VI II बराबर VOIO। अब क्या क्या दिया है वो देख लेते हैं। इनपुट सप्लाई 220 दे रखी है, तो मैंने लिखा 220, और करंट आपसे प्राइमरी में पूछा है, आउटपुट वोल्टेज और आउटपुट करंट, तो भैया आउटपुट करंट नहीं दे रखा है, लेकिन उसने इसको 60 डायरेक्ट दे रखा है, काम खत्म। तो आई इनपुट कितना आएगा, साठ बटे दो सौ बीस, जीरो से जीरो कटेगा छह बटे बाईस, दैट इज तीन बटे ग्यारह, सही है। तीन बटे ग्यारह का मतलब कितना हो गया, अब देखो ऑप्शन क्लोज हो गए, अब ऑप्शन क्लोज हो गए तो मुझे ध्यान से करना होगा, पॉइंट लगाऊंगा तो यहां जीरो बढ़ेगी, ग्यारह दूना बाईस, आठ जीरो ग्यारह सात सतहत्तर, जीरो पॉइंट टू सेवन। अब देखो कितने क्लोज ऑप्शन डाले उन्होंने, 2.7 भी डाला है, 0.27 भी डाला है, 3.7 भी और 0.37 भी। तो डरना नहीं है, थोड़ा सा ध्यान दे दें तो आपका सवाल यहां पर बड़े ही इजीली हो जाएगा, ठीक है। यस और नो, ट्रांसफॉर्मर पर बेस्ड प्यारा सा छोटा सा सवाल। अगला सवाल देखिए, देखो क्या सवाल है ये। Light travels a distance x in time t1 in air and 10x in time t2 in another denser medium. What is the critical angle for this medium? कैसे करते हैं भाई? अब बेसिक बेसिक चीजें यदि आपको पता है तो कोई दिक्कत कभी होनी ही नहीं है। जैसे क्रिटिकल एंगल की जब हम बात करते हैं तो भैया देखो, यहां पर हमारा यदि डेंसर मीडियम है, यहां पर हमारा रेयरर मीडियम है, ये नॉर्मल मैंने ड्रॉ किया, ये लाइट सोर्स यहां से आया और ऐसे हो गया, तो ये वाला एंगल आपका क्रिटिकल एंगल हो जाएगा। यस और नो? अब इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, सिंपल, यदि आपको पूरा कॉन्सेप्ट याद है तो ठीक है, फॉर्मूला कई बार भूल जाते हैं हम लोग। तो म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन आर, तो साइन आर तो 90 हो गया और आई क्या हो जाएगा, क्रिटिकल एंगल, तो साइन आई बराबर आएगा mu two upon mu one. अब यहां पर म्यू टू ये वाला बनेगा और म्यू वन ये वाला बनेगा। अब म्यू क्या होता है भाई, तो म्यू होता है सी बाई वी। ओ सर अब क्या करें सर, यहां तो टाइम वाइम के फॉर्म में दे रखा है, ये तो आ ही नहीं रहा। कोई बात नहीं, हम इसे और फॉर्मेट में ला सकते हैं। Mu two by mu one को मैं लिख सकता हूं आई सी बराबर साइन इनवर्स, क्या लिख सकता हूं बताओ सर? यहां तो थोड़ी सी दिक्कत हो रही है हम लोगों को। देखो साइन इनवर्स म्यू टू को मैं लिखूंगा सी बाई वी टू, मतलब मैं यहां पर स्पीड मान लेता हूं इस मीडियम में we to और इसमें वी वन. तो क्या लिखूंगा भाई, म्यू टू को क्या लिखा जाएगा और mu one, mu two by mu one क्या बन जाएगा, V one by V two बन जाएगा। अब ये, ये ध्यान देना भाई, V one by V two, V two कहां पर है, डेंसर में। अब ध्यान से देखना, light travels a distance x in time T one in air, मतलब we to कितना आएगा आपका, we to कितना आएगा, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो ये आएगा एक्स अपॉन टी वन। और we one कितना आएगा बेटा, tan x in time T two, tan x by T two. सही है क्या? Please go through it, please go through it. Put कर देते हैं तो आई सी बराबर आएगा साइन इनवर्स वी वन कितना लिखा है, tan x by T two whole divided by x upon T one. काटा पीटी कर लो तो आई सी बराबर आएगा sine inverse tan T one by T two. Clear? और tan T one by T two कहां दिया है, ऑप्शन नंबर थ्री में दिया है, tan T one by T two. देखो जाहिर सी बात है, या तो आप कॉन्सेप्ट से कर लो या डायरेक्ट भी कर सकते थे, जैसा भी आपको उचित लग रहा हो।
हाँ भाई देखो ये सवाल आया एरर वाला यूनिट्स एंड मेजरमेंट से। क्या बोला गया यहां पर? बोला गया मेटल वायर। तो वायर का मतलब होता है ऐसे वायर होती है तो इसकी एक ये सिलेंड्रिकल शेप होती है। मास दिया गया है, मास दिया गया है point four plus minus zero point zero zero दो ग्राम। रेडियस दे रखी है, radius zero point three plus minus zero point zero zero one और ये मिलीमीटर में है। और लेंथ दे रखी है five plus minus zero point zero two और ये सेंटीमीटर में। The maximum possible percentage error in the measurement of the density. Density क्या होगी बेटा? मास अपॉन वॉल्यूम। तो डेंसिटी आएगी मास अपॉन वॉल्यूम, क्या आएगा? पाई आर स्क्वायर एच या एल लिख लो, मैंने एल लिखा है वहां तो हाइट होती है सिलेंडर की। तो भैया डेल्टा रो अपॉन रो बराबर आएगा delta M upon M plus two delta R upon R plus delta L upon L. देखो सारा डेटा है, बस रो की समस्या है, रो की समस्या है, रो निकालना पड़ेगा आपको अलग से, बाकी तो दिक्कत है ही नहीं है क्या? उसकी भी दिक्कत नहीं है, इसको तो सॉल्व करो पहले। कितना आएगा बेटा देखना, delta rho upon rho into hundred, क्योंकि परसेंटेज में चाहिए। तो डेल्टा एम कितना है? Zero point zero zero दो डिवाइडेड बाई एम कितना है आगे point four into hundred plus two delta R by R, two delta R by R, R कितना था भाई? तीन था ना, पॉइंट थ्री सॉरी, और plus delta L by L zero point zero two divided by five और इंटू हंड्रेड फिर से भूल चुका हूं मैं, zero point zero two divided by five into hundred. ठीक है, अब एडजस्ट करते हैं बेटा। देखो आ, यदि मैं इस जीरो को हटाता हूं तो ये पॉइंट शिफ्ट होके यहां आ जाएगा, पॉइंट से पॉइंट कटेगा तो ये आएगा टू बाई फोर प्लस का। अब देखो यहां पर भी करेंगे तो पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा और ये भी हट जाएगा, तो two into one by three plus यहां पर आएगा टू बाई फाइव। ठीक है, हंड्रेड सब में मल्टीप्लाई हो चुका है। चार तीन और पांच का एलसीएम कितना आएगा? थर्टी, सॉरी सिक्सटी, सिक्सटी आएगा ना एलसीएम।
एलसीएम थ्री फोर एंड फाइव का, ओके, चार से करोगे पंद्रह दूना तीस प्लस बीस चौका बीस दूना चालीस प्लस पांच बारह पंजे साठ, बारह दूना चौबीस, चालीस और तीस सत्तर, अस्सी नब्बे, नाइन्टी फोर बाई सिक्सटी, ये वन पॉइंट फाइव के लगभग आएगा क्या? नब्बे बटे साठ होता तो वन पॉइंट फाइव के लगभग। लेकिन यहां पे अब फिर से पेज फंस गया क्योंकि उन्होंने ऑप्शन बहुत ही क्लोज कर दिए, ऑप्शन बहुत ही क्लोज कर दिए वन पॉइंट फोर, वन पॉइंट सिक्स। अब यहां पर देखो, मैं, अरे पीछे जाना है, मेरा नाइन्टी फोर बाई सिक्सटी है, तो एक काम करते हैं, सुनो क्या काम करते हैं, देखो यही ट्रिक लगानी होती है आपको। मैं इसे मान लेता हूं डेल्टा, सॉरी पेन बदलना पड़ेगा नहीं तो येलो के साथ में, delta rho by rho into hundred, nine point four divided by six लिख लूं क्या? ओके, तो सिक्स वन जा सिक्स, पॉइंट लगाया, थ्री फोर चौंतीस बराबर छह पंजे तीस, चार जीरो छह छंग छत्तीस, तो वन पॉइंट फाइव सिक्स। अब देखो ये किसके ज्यादा क्लोज है, वन पॉइंट फाइव में तो दिक्कत थी, लेकिन वन पॉइंट फाइव सिक्स हो गया, मतलब वन पॉइंट सिक्स के क्लोज है। ये खुद से सोचना था, पर सर डेंसिटी तो निकाली नहीं, जरूरत ही नहीं ना, हमें तो सीधा परसेंटेज में चाहिए था, डेंसिटी निकालने की आवश्यकता है ही नहीं ना, कोई आवश्यकता नहीं है। देखो भाई ये वाईडीएसई का बेस सवाल है। For Young's double slit experiment two statements are given below. पहला है if screen is moved away from the plane of slits the angular separation of the fringes remain constant. तो थीटा बराबर होता है लैम्बडा अपॉन ए। तो भैया सेपरेशन पर डिपेंड करता है क्या? नहीं, सेपरेशन मतलब कैपिटल डी पर इंडिपेंडेंट है, मतलब ये स्टेटमेंट ट्रू हो गया। फिर बोल रहा है if the monochromatic source of larger wavelength the angular separation of fringes decreases. तो भैया लैम्बडा बढ़ेगा तो थीटा बढ़ेगा, मतलब ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। देख लो सिंपल सा सवाल था ये, स्टेटमेंट वन ट्रू आ रहा है और सेकंड फॉल्स आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अठारह सवाल कर चुका हूं मैं, लगभग सत्रह या अठारह जो भी है। The half life of a radioactive substance is twenty minutes. आपको दे रखा है T half twenty minutes. In how much time the activity of substance drops to one by sixteenth of initial value. तो भैया ए टी बराबर ए नॉट वन बाई टू की पावर स्मॉल एन, जिसे आप लिख सकते हो ए टी बराबर ए नॉट वन बाई टू की whole power T upon T half.
अब उसने क्या बोला, एक्टिविटी कितनी ड्रॉप हो जाती है, वन बाई सिक्सटीन, मतलब उसने दिया है एटी बराबर ए नॉट बाई सिक्सटीन। एक्चुअली तो आपको ओरल सवाल हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ये सिक्सटीन कितनी पावर में आएगा, कितनी बार में आएगा, चार बार में, तो चार इंटू बीस कर दो, अस्सी मिनट, सीधा ओरली भी निकाल सकते हैं भाई। देखो वन बाई टू होगा तो एक हाफ लाइफ मतलब बीस, इसका आधा वन बाई फोर तो चालीस, इसका आधा वन बाई एट तो चालीस और बीस साठ, और इसका आधा तो वन बाई सिक्सटीन तो बीस और बढ़ गए तो अस्सी, तो सीधा ओरली भी हो सकता है, लेकिन जो फॉर्मूले से करते हैं उनके लिए मैंने यहां तक लिख दिया। तो ये आएगा ए नॉट बाई सिक्सटीन बराबर ए नॉट वन बाई टू की पावर टी निकालना है और टी हाफ है बीस। कैंसलेशन करते हैं, ए नॉट से ए नॉट कैंसल, तो इसे लिखा जा सकता है वन बाई टू की होल पावर फोर, और ये है वन बाई टू की whole power T by twenty. चूंकि बेस सेम है पावर इक्वल हो जाएंगी तो टी बाई ट्वेंटी बराबर आएगा फोर, तो टी बराबर आएगा अस्सी मिनट। इस तरह का ये सवाल है, ये एक्टिविटी बेस्ड, चलते पैटर्न वही रहता है। तो 80 minute is the correct answer for the given question. Equivalent capacitance of the system shown in the following circuit कितना आएगा भाई, देखो जरा यहां पर तीन और तीन पैरेलल तो ये जुड़ जाएंगे, ये आएगा छह, और फिर छह और तीन हो जाएंगे सीरीज में, तो सीरीज में आएगा three into six upon three plus six, छह तीन अठारह नौ, दो माइक्रोफैरड, और दैट्स द आंसर, खत्म। यस और नो? तो इस प्रकार से मैंने आपको ट्वेंटी क्वेश्चन करवा दिए हैं, ये बीसवां सवाल था। आगे twenty one, question twenty one to question thirty five Shivam sir लेंगे, है ना, और question number thirty six to question number fifty Javed sir लेंगे, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच, आपको इसी के आगे कंटिन्यूएशन में वो सारा लेक्चर मिल जाएगा। Okay, thank you so much.
Hello commandos, NEET 2023 का question paper आ चुका है और बड़ा ही आसान पेपर था। 2022 के मुकाबले 23 का जो एग्जाम पेपर था ना फिजिक्स का, बहुत ही आसान था, मतलब उसके लेवल में काफ़ी ज़्यादा आसान था। सब बोलते थे 22 का पेपर आसान है, 22 से और आसान 23 का आ गया। अब ये आसान होने के लिए है जिन्होंने पढ़ाई की है, जिन्होंने मेहनत की है आपकी तरह, है ना। हमारे साथ जिन्होंने मेहनत की होगी उनके लिए पेपर आसान था, और जिसने कुछ पढ़ाई नहीं है तो वो तो टफ बोलेगा यार पेपर को, है ना। तो क्वेश्चन नंबर 21, सेट नंबर एफ सिक्स का क्वेश्चन नंबर 21 से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, 21 से 35 तक कराऊंगा, उसके बाद जावेद सर आपको कराएंगे। ओके, स्टार्ट करते हैं। देखो अलग-अलग सेट में अलग-अलग क्वेश्चन नंबर हो सकता है, आप क्वेश्चन मैच कीजिए। और जैसा कि मैंने बोला है, एक एक क्वेश्चन बिल्कुल इतना आसान है यार, बिल्कुल जिसने थोड़ा सा भी पढ़ा है, थोड़ा सा भी सीरियस होकर पढ़ा है, उससे बन गया होगा बड़ी आसानी से।
और मैं हवाबाजी में नहीं बोल रहा हूँ, मैं दिखाऊंगा कितना आसान पेपर है। सॉल्व करते हैं साथ में, मजा आएगा। पहला question 21, sorry, resistance of a carbon resistance determined from a colour code is 22,000 plus minus 5%। देखो किसी कार्बन रजिस्टर का जो रेजिस्टेंस गिवन है वो कितना गिवन है, 22,000 प्लस माइनस 5%। एक कार्बन रजिस्टर है, उसके कलर कोड से ये रेजिस्टेंस निकाला गया है, है ना। हमको क्या बताना है, colour of third band, third band का कलर क्या होगा। देखो अलग अलग बैंड होते हैं, अलग अलग कलर के बैंड होते हैं। कार्बन रजिस्टर आपने देखा होगा तो उसमें अलग अलग कलर के बैंड होते हैं, है ना, इस तरह से। तो तीसरे बैंड का यहाँ पर हमको बताना है कलर। तो क्या करेंगे, सबसे पहले देखो जिसको कार्बन रजिस्टर की ट्रिक याद है, जिसने कार्बन रजिस्टर का यदि एक भी क्वेश्चन Serious होकर सॉल्व किया तो उससे बन जाएगा। सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले शुरू के दो जो डिजिट हैं उनको अलग कर लेंगे, 22 और बाकी की पावर लगा देंगे, टेन टू पावर कितनी हो जाएगी, 3 हो जाएगी, 1000 है, प्लस माइनस 5%। तो यहाँ पर जितने डिजिट आ रहे हैं वो हर एक का एक कलर होता है। ये पहला डिजिट है, ये दूसरा डिजिट है, और जो पावर होती है वो तीसरा डिजिट होता है, और जो टॉलरेंस होता है वो फोर्थ डिजिट होता है, है ना। तो और जो क-, हर एक डिजिट यहाँ पर एक कलर को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। कलर का को-, यहाँ पर कोड क्या है, कलर की ट्रिक क्या है, बीबी रॉय, ठीक है। शुरू के 4-5 कलर बता रहा हूँ, बाकी होते तो बहुत ज्यादा हैं, लेकिन 4-5 जो है वो कॉमन है, वही आते हैं, B B R O Y. B for black, ये ब्लैक लिख देता हूं। दूसरा बी जो है वो ब्राउन होता है, ये रेड, ऑरेंज, येलो, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ एंड ये फिफ्थ। अब देख लो कौन सा कलर कौन से नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो मैंने नंबर भी लिख दिए हैं और यहाँ पर नंबर भी है आपके पास। अब हमसे पूछा गया है कि तीसरा जो तीसरा बैंड है, तीसरा बैंड मतलब कि तीसरे नंबर में कौन सा आ रहा है, ये फर्स्ट बैंड आता है। देखो ये जो है ना शुरू के जो दो, दो डिजिट होते हैं वो first band and second band. Third band जो है पावर को रिप्रेजेंट करता है। पावर कौन सा नंबर आ रहा है, तीसरा नंबर आ रहा है, और तीसरे नंबर के कलर को हम क्या बोलते हैं, अच्छा एक मिनट सॉरी, ये जीरो से स्टार्ट हो रहा है, मैंने वन से स्टार्ट कर दिया। Zero one two three four, zero से स्टार्ट होता है ये जीरो। पावर के पास कौन सा नंबर आ रहा है, थ्री नंबर आ रहा है। थ्री कौन सा कलर यहाँ पर है, ये ऑरेंज है ना, ऑरेंज मतलब कि जो थर्ड बैंड है वो ऑरेंज कलर का होगा यहाँ पर, ठीक है। अपना आंसर आएगा क्या, ऑरेंज, ऑप्शन सेकंड। समझ में आया ना क्वेश्चन, क्या करना है आपको देखना है। सबसे पहले दो डिजिट को अलग कर लेना है, ये फर्स्ट कलर है, ये सेकंड कलर है। फर्स्ट सेकंड कलर दोनों दो दो आ रहे हैं, मतलब कि दूसरा कौन सा आ रहा है, रेड, मतलब कि फर्स्ट कलर भी रेड है, सेकंड कलर भी रेड है। फर्स्ट बैंड का कलर रेड है, सेकंड बैंड का कलर रेड है। थर्ड बैंड तीसरे नंबर, तीन नंबर यहाँ पर आ रहा है, तीन नंबर है ऑरेंज, तीसरा बैंड जो है ऑरेंज का है। फोर्थ बैंड कौन सा आएगा, tolerance, five percent for the gold होता है एंड टेन परसेंट होता है तो वो सिल्वर के लिए होता है। फाइव परसेंट है तो फोर्थ बैंड जो आएगा वो गोल्ड कलर का आएगा, यदि टेन परसेंट लिखा होता तो वो सिल्वर होता है, ठीक है ना। बाकी सारे कलर आप यहाँ से डिटरमाइन कर सकते हैं। था ना आसान क्वेश्चन बिल्कुल, एक बार भी जिसने कार्बन रजिस्टर को सॉल्व किया उससे बन जाएगा। चाहे कलर से आप रेजिस्टेंस निकाल लो, चाहे रेजिस्टेंस से आप कलर निकाल लो, सेम ट्रिक है, ठीक है ना। आगे बढ़े, अगला सवाल देखिए, AC source connected to capacitor C. AC source है एक कैपेसिटर से कनेक्टेड है, due to decrease in its operating frequency, operating frequency को डिक्रीज करने पर क्या होने वाला है, ठीक है, जो एसी सोर्स की ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी उसको डिक्रीज करने पर क्या होने वाला है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर कैपेसिटर है, कैपेसिटर है और हम क्या चेंज कर रहे हैं, हम चेंज कर रहे हैं फ्रीक्वेंसी। तो एक आपको रिलेशन चाहिए जो कैपेसिटर और फ्रीक्वेंसी को रिलेट करता हो। कैपेसिटर का क्या होता है, एक्सी, कैपेसिटिव रिएक्टेंस। तो एक्सी जो होता है क्या होता है, one upon two pi F C, या फिर क्या होता है one upon omega C. Omega की जगह हम क्या लिख सकते हैं, टू पाई एफ। एफ यहां पर क्या है, फ्रीक्वेंसी एसी सोर्स की। तो एक्स सी और एफ में यहां पर हमारे पास एक रिलेशन आ गया। अब यहां पर बोला क्या जा रहा है, due to decrease in its operating frequency, operating frequency यानी कि एफ को क्या किया जा रहा है, घटा रहा है। एफ को घटाएंगे तो क्या होने वाला है, एक्स सी जो है वो बढ़ेगा, है ना, क्योंकि रेसी इनवर्सली प्रोपोर्शनल में। पहले ऑप्शन देख लेते हैं। पहला है displacement current increases. Displacement current के बारे में बताना है। देखो डिस्प्लेसमेंट करंट और कंडक्-, कंडक्शन करंट दोनों का जो न्यूमेरिकल वैल्यू होता है वो एक ही होता है। तो हमको बस ये देखना है कि इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो सबसे पहले तो करंट निकाल लेते हैं। करंट क्या होगा, पीक वैल्यू लेते हैं वोल्टेज की, पीक नहीं लेना तो इंस्टेंटेनियस भी ले सकते हैं, वी साइन ओमेगा टी, ठीक है, डिवाइड बाय एक्स सी, ये आएगा। तो यहाँ पर ये डिस्प्लेसमेंट करंट के बारे में क्या कह सकते हैं हम, देखो वी साइन ओमेगा टी के बारे में तो कुछ नहीं पता हमको, है ना, वो तो कांस्टेंट होगा, मतलब जो भी इंस्टेंट पर वैल्यू ली जा रही है वो होगी फिक्स, क्योंकि वो चेंज नहीं की जा रही। ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी को चेंज किया जा रहा है, फ्रीक्वेंसी घटाएंगे तो एक्स सी बढ़ेगा। अब यहाँ से एक्स सी को यदि हम बढ़ाएंगे तो जो करंट है वो क्या होगा, घटना चाहिए, करंट को घटना चाहिए, है ना। घटना दिखा रहा है कि देखो इसमें इंक्रीज हो रहा है तो गलत हो जाएगा, करंट घटना चाहिए, डिस्प्लेसमेंट करंट डिक्रीज, तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले भी देख लेते हैं, कैपेसिटिव रिएक्टेंस रिमेन्स कांस्टेंट, तो गलत हो गया, कैपेसिटिव रिएक्टेंस क्या होगा, बढ़ेगा, है ना, तो ये भी गलत हो गया। अगला देख लो, कैपेसिटिव रिएक्टेंस डिक्रीजेस, डिक्रीज नहीं हो रहा, इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी का जस्ट अपोजिट है, है ना। था ना आसान क्वेश्चन, सिर्फ एक फॉर्मूला लगा था और बहुत ज्यादा कुछ नहीं करना था, सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड। मैंने बार बार बोला आपसे, neet में, neet में सेवेंटी एट्टी परसेंट क्वेश्चन जो होते हैं फॉर्मूला बेस्ड आते हैं। और कई बार ये भी बोला है कि जेई के क्वेश्चन उठा के मत देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट्स आता, डाउट्स आते थे, जेई के क्वेश्चन उठा के ले आते थे, अरे जेई नहीं निकालना है तुमको, डॉक्टर बनना है, तो तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट बायोलॉजी है, तुमको इंजीनियर नहीं बनना है। तो फिजिक्स एक टेस्टिंग के लिए है और इतना हार्ड लेवल का फिजिक्स आता नहीं, मैंने बार बार बोला है, फॉर्मूला याद कीजिए, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन ही आते हैं NEET में सेवेंटी एट्टी परसेंट। ठीक है, अगला देख लो क्या है, vehicle travels half of the distance with speed v and remaining distance with speed two v. Half, देखो जिसको फॉर्मूला याद है फॉर्मूला से कर ले, ट्रिक याद है ट्रिक से कर ले। आधी डिस्टेंस है, आधी डिस्टेंस को डी मान लेते हैं, आधी डिस्टेंस और अगली आधी डिस्टेंस है डी, दो डिस्टेंस है, एक डी है डी है, आधी आधी डिस्टेंस है ना, टोटल डिस्टेंस टू होगी। इसको वी से ट्रेवल कर रहा है, इसको टू we से ट्रेवल कर रहा है। सपोज इसमें टाइम टी वन लग रहा है, इसमें टाइम टी टू लग रहा है, हमको एवरेज स्पीड निकालनी है, एवरेज स्पीड निकालनी है। टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई, टोटल डिस्टेंस हो गई टू डी, तो टाइम कितना लगा, टी बराबर T one plus T two. Total time में एवरेज स्पीड आएगी, स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो total time T one plus T two है, टोटल टाइम में डिस्टेंस कितनी डबल हो रही है, टू डी, और टोटल टाइम में एवरेज वेलोसिटी कितनी होगी, वी ए इसको बोल देते हैं, है ना। ये टी लिखा जाता है पूरे टोटल टाइम के लिए। टोटल टाइम में डिस्टेंस टू डी ट्रेवल हो रही है और टू डी डिस्टेंस को हम एवरेज स्पीड के साथ ट्रेवल कर रहे हैं, तो two D distance average speed V A. T one time में क्या हो रहा है सिचुएशन, टी वन टाइम में स्पीड डिस्टेंस है डी, स्पीड है वी. टी टू टाइम में डिस्टेंस है डी, स्पीड है टू we. Cancel out क्या हो रहा है, डी से डी कैंसिल आउट हो गया, टू अपॉन वी ए यहाँ पर आ रहा है और यहाँ पर कितना आ रहा है टू बी, यदि एलसीएम लूं तो ऊपर क्या आ जाएगा टू बी प्लस बी, यानी कि एक मिनट एक मिनट एक minute, two B square LCM आएगा, सॉरी ये है ना, ऊपर आ जाएगा थ्री बी, नीचे टू बी स्क्वायर, एक बी से एक बी गया है ना, तो two divide by V A क्या आ रहा है यहाँ से three by two V. Okay, V A कितना आ जाएगा देखो टू टू जा फोर, वी इधर आएगा, टू बी इधर आ जाएगा, टू टू जा फोर वी आ जाएगा ऊपर और नीचे आ जाएगा three, four V by three answer आ जाएगा, है ना, four V by three answer आ जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं थी। देखो ये मैंने ट्रिक बताई है, ऐसे सॉल्व कर सकते हैं आप, आपके पास फॉर्मूला भी होता है, फॉर्मूला भी लगा दीजिए, पहले ही बोल चुका हूँ फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज़्यादा सोचने की जरूरत है नहीं, है ना। सीधा सा सिंपल सा क्वेश्चन था और सिंपल सा यहाँ पर लॉजिक लग रहा था। ओके, तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक्चुअली डाला नहीं है तो कंफ्यूज मत हो जाना, है ना, क्वेश्चन मैच करना आप, अलग अलग सेट में अलग अलग तरह के question paper आपको देखने को मिलते हैं। अगला देखिए, the amount of energy required to form a soap bubble of radius 2 centimetre from a soap solution is nearly, मतलब कि 2 सेंटीमीटर रेडियस के बबल को हमको एक बबल को बनाने में कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड है, समझ में आया क्वेश्चन। एक बबल हमको बनाना है जिसकी रेडियस होनी चाहिए 2 सेंटीमीटर, तो उसको फॉर्म करने के लिए कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड है। अगेन एक प्यारा सा फॉर्मूला लगेगा और कुछ नहीं लग रहा।
ठीक है, देखो सोप बबल के पास कुछ ना कुछ एनर्जी होती है, टू सेंटीमीटर का सोप बबल है तो उसके पास कुछ ना कुछ एनर्जी होगी, उतनी ही एनर्जी रिक्वायर्ड होगी उसको बनाने के लिए, उतनी एनर्जी लगी ना जितनी एनर्जी उसके पास है, वो एनर्जी किसने दी, वो एनर्जी हमने दी उसको बनाने के दौरान, तो एनर्जी उसमें उतनी आ गई। तो टू सेंटीमीटर का बबल है, उसको बनाने में कितनी एनर्जी खर्च होगी, तो वही हमको निकालना है। ठीक है, वही हमको निकालना है, या फिर ऐसे ही बोल सकते हैं कि टू सेंटीमीटर का एक बबल है, उसके पास कितनी एनर्जी है, ये निकाल लो, बात एक ही है। तो एनर्जी कितनी होती है, एनर्जी जो होती है वो होती है surface tension into change in surface area. पहले सरफेस एरिया जीरो रहा होगा, उससे हमने फिर एक बबल बना दिया तो सरफेस एरिया कुछ आ गया, है ना। तो डायरेक्ट टी इंटू इसको ए लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो इन अभी जो प्रेजेंट में एरिया है वो लिख दो। अब यहाँ पर थोड़ा सा लॉजिक आपको लगाना पड़ेगा। देखो सरफेस टेंशन कितनी बना अपने पास, zero point zero three newton per metre, direct ऐसा यूनिट बना है। तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री को मैं लिख देता हूँ three into ten to the power minus two. अब देखो सरफेस एरिया जो लिया जाएगा, यहाँ पर बबल है और हम जानते हैं बबल के पास एक आउटर सरफेस होती है और एक इनर सरफेस होती है, होती है ना। सरफेस टेंशन में सरफेस का बहुत बड़ा रोल है, तो सरफेस ध्यान देंगे। यदि यहाँ पर क्या होता है, एक ड्रॉप होती तो ड्रॉप के पास केवल आउटर सरफेस होती है, अंदर तो पूरा पानी भरा है। लेकिन बबल है, बबल की एक लेयर होती है, ऊपर एयर नीचे एयर बीच में लेयर, तो दो सरफेस होती है। तो जो भी सरफेस एरिया आएगा उसका वो टू टाइम्स लेना पड़ेगा। तो टू टाइम्स सरफेस एरिया क्या आएगा, यहाँ पर क्या है, एक स्फेरिकल होती है ना bubble, four pi r square, four pi r square, radius कितनी की बने यहाँ पर टू सेंटीमीटर, तो two into ten to the power minus two का स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है ना क्वेश्चन। यहाँ पर हमने लिया सरफेस एरिया स्फीयर का कितना होता है फोर पाई आर स्क्वायर, दो सरफेस हैं तो दो से मल्टीप्लाई करना नहीं भूलेंगे। ओके, तो कितना हो जाएगा, देखो थ्री टू जा हो जाएगा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, है ना, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, पाई की वैल्यू रखेंगे थ्री पॉइंट वन फोर, है ना। पहले न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेता हूँ, है ना, मतलब जो भी नंबर है उनको सॉल्व कर लेंगे, फिर पावर सॉल्व करेंगे। टू का स्क्वायर होता है फोर, अभी पावर सॉल्व कर लेते हैं, पावर क्या आ रही है देखो माइनस टू इधर आ रही है, minus two into minus two minus four, minus four इधर और माइनस टू इधर, तो minus six, twenty four four जा कितना होता है नाइन्टी सिक्स, तो नाइन्टी सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे थ्री पॉइंट वन फोर से into ten to the power minus six. अभी देखो इससे मल्टीप्लाई करना हो तो कर सकते हैं, अन्यथा आप ऑप्शन दे के चेक कर सकते हैं। देखो इसको थ्री पॉइंट वन फोर को नाइन्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ के आसपास आंसर आएगा। क्यों आएगा, नाइन्टी सिक्स सौ से छो, थोड़ा छोटा है, थ्री पॉइंट वन फोर थ्री से थोड़ा सा बड़ा है, तो सौ गुणे तीन करेंगे तीन सौ के आसपास आना, आना चाहिए आंसर। ओके, ये पांच वाला तो रिजेक्ट हो जाएगा, केवल ये तीन, तीन वाला बचेगा। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा इसका लगभग तीन सौ के आसपास आएगा, into ten to the power minus six. यहाँ पर हम इसको बोल सकते हैं three into ten to the power minus four joule.
ठीक है, three into ten to power minus four joule के आसपास आंसर आना चाहिए, जो कि ऑप्शन सेकंड में यहाँ पर गिवन है। क्लियर है? ऐसे ही बार बार मैंने बोला है कि आप केवल जब भी बड़ी कैलकुलेशन देखने को मिले तो सबसे पहले आपकी नजर जानी चाहिए ऑप्शन पर कि ऑप्शन किस फॉर्मेट में बना है। कोई दिक्कत नहीं थी मुझे एग्जैक्टली इसको सॉल्व करने में, या फिर आपको भी कोई दिक्कत नहीं थी, बस टाइम का खेल रहता है, है ना, तो इसको समझना जरूरी था, ठीक है ना। अगेन एक और फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, बहुत ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना था, है ना। अब देखते हैं आगे कितने क्वेश्चन है। अगला है वेंचुरीमीटर वर्क्स ऑन। देखो चिल्ला चिल्ला के बोला है मैंने एग्जाम्पलर सीरीज में कि बर्नौली प्रिंसिपल के जितने भी एप्लीकेशंस हैं उनको याद कर लेना, एक बार देख लेना, है ना। वेंचुरीमीटर किस पर बेस्ड होता है? ये बर्नौली प्रिंसिपल पर बेस्ड होता है और ये एनर्जी कंजर्वेशन के प्रिंसिपल पर भी काम करता है। बर्नौली प्रिंसिपल है ही एनर्जी कंजर्वेशन पर बेस्ड, और ये एप्लीकेशन है वेंचुरीमीटर, पिटॉट ट्यूब, है ना, बहुत सारे होते हैं, मैंने कहा था पढ़ लेना एक बार। वेंचुरीमीटर का यूज ही पढ़ लेना किस लिए होता है, फ्लो, फ्लो निकालने के लिए, मतलब वेलोसिटी ऑफ फ्लो निकालने के लिए यूज होता है, है ना। तो ये तो डायरेक्ट बिल्कुल एकदम पॉइंट वाला क्वेश्चन है, फॉर्मूला लग ही नहीं रहा। यदि आपने पॉइंट पढ़े हैं, छोटे छोटे पॉइंट्स मैंने बोला था पढ़ लेना, वहीं से क्वेश्चन आया है, है ना, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने नहीं था इसमें। अगला देख लो, hydrogen spectrum shortest wavelength in a Balmer series is lambda. देखो बामर सीरीज की शॉर्टेस्ट वेवलेंथ, बामर सीरीज की शॉर्टेस्ट, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ कब बनती है? जब ट्रांजैक्शन टू और इनफाइनाइट के बीच में होता है। बामर सीरीज की सबसे छोटी लाइन जो होती है वो टू होती है, सबसे बड़ी होती है इनफाइनाइट। तो सबसे जो वेवलेंथ अपने को कम मिलेगी, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ मिलेगी, वो टू से इनफाइनाइट में मिलेगी, है ना। तो ये वेवलेंथ कितनी मिल रही है इस केस में अपने को लैम्डा मिल रही है। ओके, आगे लिखा है shortest wavelength in the Brackett series. Brackett में सीरीज, ब्रैकेट सीरीज की शॉर्टेस्ट वेवलेंथ क्या होगी? ब्रैकेट चार से स्टार्ट होती है और कहां तक जाती है? इनफाइनाइट तक जाती है। तो इस केस में वेवलेंथ निकाल लो। अगेन एक और प्यारा सा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन, यार फॉर्मूला ही लगाना और कुछ दिमाग तो लगाना ही नहीं है। मुश्किल से दस से पंद्रह परसेंट क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिनमें फॉर्मूले के साथ लॉजिक भी लगता है, और वो लॉजिक भी इतना कठिन नहीं होता कि आप लगा ना पाओ। साल भर मेहनत की है तो इतना तो बनता है यार, ठीक है। इसकी लैम्डा आ रही है, इसकी निकालना है, तो फॉर्मूला लगा दो यहाँ पर वेवलेंथ का। पहले टू से इनफाइनाइट के लिए लगा दें, वन बाय लैम्डा बराबर कितना आ जाएगा, आर जेड की वैल्यू वन हो जाएगी क्योंकि हाइड्रोजन की बात चल रही है। वन बाय एन वन का स्क्वायर यानी कि टू का square minus one by, sorry मैंने पावर फोर कर दी, टू का square minus one by infinite का स्क्वायर इनफाइनाइट ही होता है, तो कितना हो जाएगा वन बाय लैम्डा बराबर आर बाय फोर, क्योंकि वन बाय इनफाइनाइट जीरो हो जाएगा। तो लैम्डा यहाँ से कितना आ जाएगा, लैम्डा जो आएगा यहाँ से कितना आएगा फोर बाय आर. ये इस लैम्डा की वैल्यू आई। अपने को निकालना है इस केस में, इस केस में मान लेते हैं लैम्डा की वैल्यू लैम्डा टू है, तो लैम्डा टू कितना आ जाएगा, अगेन वही फॉर्मूला लगा दो, सॉरी वन बाय लैम्डा टू लिखेंगे यहाँ पर, one by lambda two, again wavelength का फॉर्मूला लगा दो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में, क्या आ जाएगा आर वन बाय फोर का square minus one by infinite, infinite का स्क्वायर इनफाइनाइट ही होता है, तो कितना हो जाएगा वन बाय लैम्डा टू यहाँ से आर बाय फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, तो लैम्डा टू यहाँ से कितना आ जाएगा सिक्सटीन बाय आर। इन दोनों में कनेक्शन देख लीजिए, लैम्डा टू जो है लैम्डा का फोर टाइम्स है ना, इसको ऐसा लिख सकते हैं ना four by R into four ना, और फोर बाय आर क्या है लैम्डा है, तो यहाँ से कितना आ जाएगा ये फोर टाइम्स लैम्डा, ये वेवलेंथ आ गई Balmer series, sorry Brackett series की shortest. Okay, four times lambda which is option first है ना, फॉर्मूला बेस्ड था ना। अब एग्री करते हो ना यार, एग्री करना चाहिए, फॉर्मूला के अलावा कुछ लगा ही नहीं रहा हूं मैं, दिमाग तो किसी क्वेश्चन अभी तक लगा ही नहीं यार। बताओ कितना आसान पेपर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन क्या है कि the potential energy of a long spring when stretched by two centimetre is U. जब टू सेंटीमीटर का एक्सपेंशन किया जाता है जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होती है वो यू होती है, है ना। If the spring is stretched by eight centimetre potential energy stored in it will be. अब एट सेंटीमीटर स्ट्रेच कर दिया तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी? देखो बच्चों वाला क्वेश्चन अगेन आ गया, एक फॉर्मूला लगेगा यार, वो भी इतना आसान, बिल्कुल मुंह जबानी याद होता है। Spring potential energy, spring potential energy formula क्या होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर। स्प्रिंग सेम है तो यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा एक्स स्क्वायर के, ठीक है। यहाँ पर ऐसे भी नहीं करना है तो आप सीधा सीधा कर लो। पहले केस में यू कितनी आ रही है, पहले केस में पोटेंशियल एनर्जी यू है, देखो यू बोला जा रहा है, तो कितनी आ रही है यू बराबर वन बाय टू, के की वैल्यू के बना नहीं के बना, के की वैल्यू के रखेंगे, एक्स स्क्वायर की जगह रखेंगे, एक्स की जगह टू रखेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा फोर, टू टू जा फोर हो जाएगा, कितना आ जाएगा टू के, सी जी एस यूनिट में ही चलने देते हैं। तो यू की वैल्यू आ रही है टू के। दूसरे केस में यू टू उसको बोल दो वन बाय टू के, एक्स की वैल्यू कितनी है दूसरे केस में, स्ट्रेच कितना कर रहे हैं एट सेंटीमीटर से, तो एट हो गया, तो कितना हो जाएगा एट एट जा sixty four, sixty four by two कितना हो जाएगा थर्टी टू, तो थर्टी टू के हो जाएगा ये U two. U one U two का रिलेशन निकाल लो तो U two divide by U, इन दोनों को डिवाइड कर देते हैं, यू टू बाई यू, और यहाँ पर यू टू की वैल्यू कितनी है थर्टी टू के, और यहाँ पर यू की वैल्यू कितनी है टू के, है ना। तो के से के कट गया, टू इसको सिक्सटीन टाइम कैंसिल आउट कर देगा, यू टू कितना आ जाएगा सिक्सटीन टाइम्स यू, ये आंसर आ गया। बताओ क्या लॉजिक इसमें लगा था, कुछ नहीं लगा था, फॉर्मूला लगा था। ऐसे भी कर सकते थे, पोटेंशियल एनर्जी जो होती है स्प्रिंग की वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एक्स स्क्वायर के, यू जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एक्स स्क्वायर के। अब पोटेंशियल एनर्जी एक्स कितने गुना बढ़ गया, पहले एक्स टू था फिर हो गया एट, पहले टू सेंटीमीटर स्ट्रेच कर रहे थे फिर एट सेंटीमीटर कर रहे हैं, तो कितना टाइम्स बढ़ गया, फोर टाइम्स बढ़ गया ना, टू फोर जा एट, एक्स फोर टाइम्स बढ़ा तो यू कितना बढ़ जाएगा, फोर का स्क्वायर टाइम्स, फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन टाइम्स यू बढ़ जाएगा। ऐसे भी कर सकते हैं, जिनको थोड़ा सा ज्यादा प्रैक्टिस है वो ऐसे कर लेगा, इतना टाइम वेस्ट नहीं होगा, है ना। आगे एक और प्यारा सा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना था। अगला देख लो, full wave rectifier circuit consist of two PN junction diode, a centre tap transformer, capacitor and a load resistance. ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा, थोड़ा सा बिल्कुल मतलब मॉडरेट भी नहीं है, इजी टू मॉडरेट बोलता हूं ना, तो मॉडरेट से थोड़ा सा कम है, बाकी सारे क्वेश्चन इजी थे, थोड़ा सा इजी से थोड़ा सा ऊपर लेवल क्वेश्चन है। क्या है, एक यहाँ पर फुल वेव रेक्टिफायर है, वो उसमें क्या क्या लगा होता है, उसमें पीएन जंक्शन डायोड लगे होते हैं फुल वेव रेक्टिफायर में दो, है ना, सेंटर टेप है, ट्रांसफार्मर है, कैपेसिटर है एंड रेजिस्टेंस है, मतलब इतनी चीजें लगी होती हैं किसमें, फुल वेव रेक्टिफायर में। ये क्वेश्चन कहा जा रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है which of this component remove the AC ripple from the rectified output. हमको ये बताना है कि जो इन सारे कंपोनेंट में से एसी रिपल को कौन रिमूव करता है रेक्टिफाइड आउटपुट में से। देखो क्या होता है यहाँ पर अपने पास क्या होता है, एक एसी करंट होता है, एक एसी सप्लाई होती है, उस एसी सप्लाई को हमको डीसी में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करते हैं, रेक्टिफायर यूज करते हैं। फुल वेव रेक्टिफायर यूज कर रहे हैं तो फुल वेव रेक्टिफायर हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं, तो क्या होगा, इसका जो वेव फॉर्म मिलेगा अपने को कैसा मिलेगा, ऐसा मिलेगा, दोनों साइकिल में वर्क करता है फुल वेव रेक्टिफायर, ऐसा मिलेगा। तो फिर इसमें क्या करते हैं हम, इसमें हम क्या करते हैं, एक ट्रांसफार्मर लगाते हैं, ट्रांसफार्मर इसको थोड़ा सा इंटेंसिटी, सॉरी ये जो वैल्यू होती है थोड़ा सा कम करता है। उसके बाद क्या करते हैं हम, कैपेसिटर लगाते हैं, लोड लगाते हैं। अच्छा इसमें डायोड लगते हैं, सॉरी पहले तो डायोड का काम होता है, डायोड का काम होता है ये जो नेगेटिव साइकिल है इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करना, तो, तो यहाँ से यहाँ तक का काम जो रहता है डायोड का रहता है। फिर ट्रांसफार्मर आता है, ट्रांसफार्मर क्या होता है, थोड़ा सा डिक्रीज करता है एम्पलीट्यूड को, है ना। फिर कैपेसिटर लगता है, कैपेसिटर क्या करता है, फिल्टर का काम करता है, कैपेसिटर फिल्टर का काम करता है। फिल्टर का काम क्या होता है, देखो फिल्टर का काम क्या होता है, एसी जो रिपल है उसको हटाता है। एसी रिपल का मतलब समझना, देखो जो अपने को आउटपुट मिलता है, एक्चुअल आउटपुट, डीसी आउटपुट कैसे मिलता है, ऐसे मिलता है एकदम सीधा। यहां से यहां तक का जो सफर रहता है वो अलग-अलग डिवाइस से होती है गुजरता है। डायोड होते हैं, ट्रांसफार्मर होते हैं, कैपेसिटर होते हैं, फिर रेजिस्टेंस अपने को लगाना पड़ता है यहाँ पर। तो जो वेवफॉर्म बनता है यहाँ से लेके यहाँ तक, उसमें बहुत सारे कंपोनेंट योगदान देते हैं। तो जो रिपल फैक्टर होता है ना एसी का, इससे जो जैसे यहाँ पर ये फुल वेव रेक्टिफायर ने क्या किया, पॉजिटिव हाफ पॉजिटिव साइकिल में कन्वर्ट कर दिया पूरी साइकिल को, है ना।
उसके बाद जो साइकिल है वो कुछ इस तरह से अपने को मिलेगी, है ना। मतलब कि यहाँ पर एकदम से ये डीसी हमको नहीं दे देता है रेक्टिफायर। तो यहाँ पर क्या होता है, इसके बाद जो आता है वो रिपल अपने को देखने को मिलते हैं, एकदम क्लियर अपने को नहीं देखने को मिलता है ये आउटपुट सडनली। ऐसा नहीं होता कि इसके बाद डायरेक्ट हमको ये मिल गया, सडन नहीं होता है। अलग-अलग डिवाइस होते हैं, अलग-अलग प्रोसेस चलती है। तो सबसे लास्ट में जो अपने को आउटपुट मिलता है वो ऐसे मिलता है। उसके बाद क्या लगाते हैं हम, फिल्टर लगाते हैं। फिल्टर का काम क्या होता है, इस रिपल को कम, रिपल को हटाना। ये जो रिपल दिख रहा है ना आपको, कहाँ गया यार, ये जो रिपल दिख रहा है ना एसी का, मतलब एसी की जो भावना इसमें छुपी हुई है फ्लक्चुएट होने की। एसी अभी भले ही यहाँ पर ये पॉजिटिव साइकिल अपने को मिल रही है, लेकिन फ्लक्चुएशन हल्का हल्का यहाँ पर भी मिल रहा है। तो यहाँ पर हम क्या लगाते हैं, यहाँ पर हम लगाते हैं फिल्टर। फिल्टर का काम होता है इस रिपल को हटाना। उसके बाद हम वोल्टेज रेगुलेटर लगाते हैं। वोल्टेज रेगुलेटर के बाद हमको एक ये यूनिफॉर्म डीसी आउटपुट मिलता है। तो यहाँ पर फिल्टर का काम कौन करता है, कैपेसिटर काम करता है। ठीक है, फिल्टर ध्यान रखेंगे आप, फिल्टर का काम कैपेसिटर करता है और कैपेसिटर के बाद इंडक्टर भी होता है। यदि इंडक्टर होता तो इंडक्टर भी हम यहाँ पर लगा सकते थे। कैपेसिटर की जगह इंडक्टर लिखा होता तो इंडक्टर भी यहाँ पर किसका काम करता है, यहाँ पर इसको रिपल, रिपल को, एसी रिपल को हटाने का काम करता है। ठीक है, थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है, जिसने एसी पढ़ा है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, इसमें न्यूमेरिकल कुछ आ नहीं रहा। एक डायग्राम बनता है, वो डायग्राम यदि देखा है आपने तो आपसे बन जाएगा। ओके, फिल्टर का काम कौन करता है, यहाँ पर कैपेसिटर करता है और इंडक्टर करता है। ठीक है, एलसी और सीएलसी भी होता है, बहुत ज्यादा यदि क्वेश्चन में पूछा जाए तो। ठीक है, बाकी ये दो मेन होते हैं और सबसे मेन तो कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर ही फिल्टर का काम करता है। तो अपना आंसर यहाँ पर क्या आएगा, कैपेसिटर बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन मैंने कर दिया है। ठीक है, बस डायग्राम देखना था। तो यहाँ पर एसी का जो रिपल है उसको कौन हटाता है, यहाँ से फिल्टर हटाता है, और फिल्टर कौन होता है, कैपेसिटर होता है या फिर इंडक्टर होता है। ठीक है ना, और कुछ तो इसमें था नहीं, थ्योरेटिकल क्वेश्चन था। अगला देख लो, magnetic energy stored in inductor of inductance 4 micro henry कहने का करंट ऑफ 2 एम्पियर। देखो यहाँ पर क्या है, इंडक्टर है जिसका इंडक्टेंस अपने को बना 4 माइक्रो हेनरी, उसकी मैग्नेटिक एनर्जी बताने तो कितना आसान सवाल है बच्चों वाला। ठीक है, 2 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, इंडक्टेंस गिवन है, कितनी मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर्ड है, तो यू बराबर कितना फॉर्मूला होता है, हाफ एल आई स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है, ये लगेगा बस। सारी चीजें एज it is given है, एज it is रखनी है, कुछ कुछ नहीं करना है। हाफ, और ऐसा भी नहीं कैलकुलेशन बहुत लेंदी हो, कैलकुलेशन भी बहुत आसान है। एल की वैल्यू 4 माइक्रो हेनरी, तो 4 into ten to the power minus six henry हो जाएगा। करंट 2 एम्पियर का फ्लो हो रहा है तो 2 का स्क्वायर हो जाएगा, 2 से स्क्वायर हट जाएगा, 4 2 जा 8 हो जाएगा, तो 8 into ten to the power minus six joule, इतनी मैग्नेटिक एनर्जी यहाँ पर स्टोर्ड है।
अब eight into ten to the power minus six, ten to the power minus six को अगेन माइक्रो बोल दो तो एट माइक्रो जूल आंसर आ जाएगा। बताओ क्या करना था। अगेन एक और फॉर्मूला बेस्ड। अभी तक एक सवाल मुझे ऐसा नहीं मिला यार जिसमें मुझे सोचना पड़ जाए, ना ही आपको सोचने का मौका मिल रहा है। डायरेक्ट जैसे क्वेश्चन रीड करते हैं फॉर्मूला आ जाता है, वैल्यू पुट करो आंसर आ जाएगा, है ना। सोचने वाला क्वेश्चन तो अभी आया ही नहीं। अगला देख लो क्वेश्चन क्या है, E dot D S zero, cyclic integral of E dot D S is zero over surface, then direct question उठाया गया है, एग्जाम्पलर से मैंने करवाया है क्वेश्चन। इसका मतलब क्या है कि किसी क्लोज सरफेस से जितना फ्लक्स पास हो रहा है वो जीरो है, टोटल सॉरी नेट फ्लक्स जो है वो जीरो। ई डॉट डी एस क्या है, ई डॉट डी एस जो है गॉस लॉ पढ़ा है ना इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो ई डॉट डी एस जीरो यदि आ रहा है, cyclic integral of electric field vector and surface area vector zero आ रहा है, मतलब कि उस सरफेस से जो नेट फ्लक्स पास हो रहा है वो जीरो है। सीधी सी बात ये है, है ना। ऑप्शन पढ़ लेते हैं। पहला, magnitude of electric field on the surface is constant. देखो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो पास हो रहा है नेट सरफेस से फाइनेट, वो जीरो है, सीधा सीधा इसका मतलब ये है, क्योंकि फाइनेट का फॉर्मूला ही यही होता है। अब magnitude of electric field on the surface is constant, surface पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट हो चाहे ना हो, यदि कांस्टेंट है तब भी ये जीरो हो सकता है, कांस्टेंट नहीं है तब भी ये जीरो हो सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, तो ये तो गलत हो गया। अगला देख लो, all the charge must necessarily be inside the surface, तो ये भी गलत हो गया है, अंदर होंगे सरफेस के, एक पॉजिटिव चार्ज मैं सरफेस के अंदर रख देता हूँ तो फ्लक्स, नेट फ्लक्स जीरो कभी हो ही नहीं सकता, तो गलत हो गया ये। अगला देख लो, electric field inside the surface is necessarily uniform. Uniform electric field से कोई मतलब नहीं, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड तो इसका भी है ना, मैं एक सरफेस स्फीयर के अंदर एक पॉजिटिव चार्ज मैं रख देता हूँ, एक पॉजिटिव चार्ज मैं रख देता हूँ, या फिर चार्ज का ऐसा अरेंजमेंट बना के रखता हूँ पॉजिटिव चार्ज का कि अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कांस्टेंट रहे, तो क्या ये इंप्लाई करता है कि यहाँ पर निकलने वाला नेट फ्लक्स जीरो होगा? कभी नहीं, है ना। यदि एक ही टाइप का चार्ज है तो नेट फ्लक्स जीरो हो ही नहीं सकता है, कैसे हो जाएगा? नहीं हो सकता, गलत हो गया ये। अगला देख लो, number of flux lines entering the surface must be equal to the number of flux line leaving it. बिल्कुल रटा हुआ सवाल है, है ना। जितना फ्लक्स सरफेस के अंदर एंटर कर रहा है उतना ही फ्लक्स बाहर आ रहा है, तो हम कहेंगे कि नेट फ्लक्स जो है वो जीरो है। सीधा सा सवाल है, सीधा सवाल है। कई बार ये डीपीएस में भी आया हुआ क्वेश्चन आपको ये, और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में तो मैंने करवाया ही है, नोट्स में भी है, है ना। बिल्कुल सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन उठा के दिया है। अगला देख लो, football player is moving southward and suddenly turns eastward with the same speed to about avoid an opponent. देखो क्या हो रहा है, यहाँ पर एक फुटबॉल प्लेयर है, वो साउथ डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम डायरेक्शन बना लेते हैं।
ये नॉर्थ, ये साउथ, ये वेस्ट, ये ईस्ट। तो जो प्लेयर है कहाँ जा रहा है, साउथ, साउथ में जा रहा है, तो ये हमने साउथ में बना दिया, initial velocity v initial, south में जा रहा है and suddenly turns eastward with the same speed, same speed के साथ ईस्ट में जाता है, तो ईस्ट इस तरफ है तो ये ईस्ट बना दिया। ये फाइनल वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड है वो सेम है, बस डायरेक्शन चेंज हो रही है, है ना। अपोनेंट को अवॉइड करने के लिए पहले इधर जा रहा है फिर इधर मुड़ जाता है एकदम से। हमको बताना है force that acts on the player while turning is, turning के दौरान इस पर कितना फोर्स एक्ट करेगा, किस डायरेक्शन में एक्ट करेगा, ये पूछा गया है। कितना तो नहीं पूछा गया, लेकिन कि, किस डायरेक्शन में पूछा गया है, सॉरी किस डायरेक्शन में फोर्स एक्ट करेगा ये हमसे पूछा गया है, क्योंकि ऑप्शन सारे डायरेक्शन वाले दिए गए हैं। तो केवल डायरेक्शन को हमको यहाँ पर समझना है, केवल और केवल हमको डायरेक्शन को समझना है। देखो वेलोसिटी है तो वेलोसिटी को हमको फोर्स से रिलेट करना है। थोड़ा सा ये सोचने वाला पहला क्वेश्चन मिला है, है ना, ऐसा भी नहीं बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो। वेलोसिटी को फोर्स से कैसे रिलेट कर सकते हैं? एक्सेलरेशन होता तो फोर्स से रिलेट कर सकते थे, वेलोसिटी है तो वेलोसिटी को रिलेट कर सकते हैं मोमेंटम से, मोमेंटम चेंज होता है तो फोर्स आता है। फोर्स क्या होता है? फोर्स जो होता है वो होता है rate of change of momentum. तो फोर्स को हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ले सकते हैं डेल्टा पी के, और डेल्टा पी को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ले सकते हैं डेल्टा वी के, क्योंकि मास तो कांस्टेंट है। तो जो फोर्स लगेगा वो चेंज इन मोमेंटम की डायरेक्शन में लगेगा, जिस डायरेक्शन मोमेंटम चेंज हो उसी डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, ठीक है। तो डेल्टा वी कैसे निकाल सकते हैं? डेल्टा वी क्या हुआ? Final minus initial, final vector, final velocity vector minus initial velocity vector. इसकी जो डायरेक्शन आएगी रिजल्टेंट, वही फोर्स की डायरेक्शन होगी, क्योंकि यही चेंज इन मोमेंटम है और चेंज इन मोमेंटम फोर्स के बराबर होता है, है ना। तो फाइनल वेलोसिटी किस डायरेक्शन में अपने पास? फाइनल वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन को हम क्या मानते हैं? एक्स मानते हैं। इधर एक्स, ये माइनस एक्स, ऊपर बाय, नीचे माइनस बाय, सीधा सीधा सवाल है। तो फाइनल वेलोसिटी है क्या है? फाइनल वेलोसिटी इस तरफ है, final velocity V F I cap हो गई, इनिशियल वेलोसिटी नीचे की ओर आ रहा है तो V I minus J cap लेंगे इसको, है ना, नीचे की ओर माइनस जे लेते हैं। तो फाइनल वेलोसिटी कितनी है अपने पास? वी आई कैप, है ना, मैग्नीट्यूड तो सेम है ना, केवल डायरेक्शन बदल रही है। इनिशियल वेलोसिटी है कितनी? माइनस वी जे कैप, ये है ना, इसको ऐसा लिख दिया मैंने। तो एक माइनस पहले से ही है, एक माइनस बाद में आ गया वी जे कैप। तो यहाँ से कितना आ जाएगा? वी को कॉमन ले लूं, अंदर क्या बच जाएगा? Minus minus plus I cap plus J cap. ये डायरेक्शन आ गई finally momentum change in momentum की, एंड ये डायरेक्शन हो गई फोर्स की भी। तो I cap plus J cap, I cap ये होता है और जे कैप ये होता है, जैसा कि हमने माना था आई प्लस जे किस डायरेक्शन होंगे? इस डायरेक्शन में होंगे। ये कौन सी डायरेक्शन है? नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा? अलोंग नॉर्थ ईस्ट ऑप्शन आएगा सेकंड वाला। ओके, क्लियर है। थोड़ा सा रिलेट करना था बस फोर्स को किससे? वेलोसिटी से। और भी तरीके हो सकते हैं, एक्सेलरेशन से भी निकाल सकते हैं आप, है ना। मोमेंटम का फंडा सिंपल है, आप चेंज इन वेलोसिटी निकाल लो, change in velocity change in momentum के बराबर होगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, सॉरी, है ना, क्योंकि मास तो कांस्टेंट है और change in momentum directly proportional होता है फोर्स के, तो डायरेक्शन जो आएगी वो सेम आएगी, ठीक है ना। ये क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल था, हालाँकि डिफिकल्ट नहीं था, मॉडरेट लेवल का था। अगला देख लो, क्वेश्चन है let a wire be suspended from a ceiling rigid support and stretched by weight W attached at its free end. देखो यहाँ पर क्या है, एक वायर है किसी रिजिड सपोर्ट से लटका हुआ है और एक वेट जो है डब्लू उसके एंड पर इस तरह से लगा हुआ है, है ना, लिखा है ना, and stretch by a weight W attached at its free end. Free end पर एक वेट डब्लू अटैच हुआ है, अटैच किया गया है, है ना। Longitudinal stretch, sorry longitudinal stress at any point cross sectional area A of the wire. देखो वायर के क्रॉस सेक्शनल एरिया पर के किसी भी पॉइंट पर हमको लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस निकालनी है, तो स्ट्रेस का सीधा सीधा फॉर्मूला होता है force upon area of cross section. बताओ इससे ज्यादा सॉल्व करने का क्या है इस क्वेश्चन में। वायर यूनिफॉर्म है, जब तक ना कहा जाए कुछ भी वायर को यूनिफॉर्म मान के चलेंगे, ठीक है। एक यूनिफॉर्म वायर है जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है और जिसके एंड पर फोर्स लग रहा है डब्ल्यू, तो उसके क्रॉस सेक्शन के हर एक पॉइंट पर जो स्ट्रेस, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस आएगा वो कितना आएगा, उस पर लग रहा फोर्स डिवाइड बाय उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया। फोर्स लग रहा है यहाँ पर डब्ल्यू, क्रॉस सेक्शनल एरिया है ए, तो डब्ल्यू बाई ए स्ट्रेस आ गई, ठीक है। पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, बिल्कुल भी फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, कुछ ज्यादा टेंशन लेने वाली बात है ही नहीं। बताओ क्या करना था इसमें, फॉर्मूला लगाना था, है ना, जिससे भी नहीं मिल रहा उसका क्या कर सकते हैं बताओ। अगला देख लो, angular acceleration of the body moving along a circumference of a circle. किसी बॉडी के एंगुलर एक्सेलरेशन के बारे में बताना है जो सर्कल के सरकमफेरेंस के अलोंग मूव कर रही है, ठीक है। तो सपोज एक बॉडी है, इस ये सर्कल के सरकमफेरेंस के अलोंग मूव कर रही है, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, तो उसकी एंगुलर वेलोसिटी के बारे में बताना, सॉरी एंगुलर एक्सेलरेशन के बारे में बताना है। देखो कोई बॉडी यदि सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रही होती है तो उसके पास कौन कौन से एक्सेलरेशन होते हैं, उसके पास एक सेंट्रीपिटल या रेडियल एक्सेलरेशन होता है, एक टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है और एक एंगुलर एक्सेलरेशन होता है, होता है ना। तो यहाँ पर हमको एंगुलर एक्सेलरेशन यानी कि अल्फा के बारे में बताना है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन देख लीजिए, along the radius towards the centre. देखो अगेन एक और डायग्राम मैं बना रहा हूं, ये डॉट मैंने बनाया, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है। तो पहला ऑप्शन क्या बोला, along the radius towards the centre, radius के अलोंग सेंटर की ओर। तो ये कौन सा एक्सेलरेशन हो गया है, ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हो गया। ये क्या है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या होती है, along the centre Sorry along the radius and towards the centre, centre की ओर एक्ट करता है, डायरेक्शन सेंटर की ओर होती है और रेडियस के अलोंग एक्ट करता है। ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हो गया, तो ये तो अपना गलत हो गया क्योंकि अपने को एंगुलर एक्सेलरेशन के बारे में बताना है। अगला देख लो, along the tangent of to its position, tangent के अबाउट जो, जो एक्सेलरेशन एक्ट होता है वो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है, सीधा सीधा नाम से ही समझ में आता है, जो इसकी स्पीड को इंक्रीज करता है, तो ये भी गलत हो गया, ये टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है। अगला देख लो, अगला क्या है, along the axis of rotation, ये सही है। एक्सिस ऑफ रोटेशन के अलोंग जो लगता है, एक्सिस ऑफ रोटेशन के अलोंग जो लगता है वो एंगुलर एक्सेलरेशन होता है, ठीक है। एंगुलर एक्सेलरेशन हमेशा along the axis of rotation लगता है, और यदि इसकी एंगुलर स्पीड बढ़ रही है, और एंगुलर स्पीड की भी direction along the axis of rotation भी होती है, इन दोनों की डायरेक्शन सेम होती है। यदि इस एंगुलर स्पीड बढ़ रही है तो एंगुलर एक्सेलरेशन और एंगुलर वेलोसिटी सेम डायरेक्शन रहेंगे। यदि स्पीड घट रही है, यदि स्पीड घट रही है, सॉरी एंगुलर स्पीड घट रही है तो अल्फा ऊपर रहेगा तो ओमेगा नीचे होना पड़ेगा। इस केस में ओमेगा बढ़ेगा और इस केस में ओमेगा घटेगा, ये ध्यान रखना। दोनों रहेंगे एक्सियल लाइन पर ही, है ना, along the axis of rotation, उस एक्सिस ऑफ रोटेशन पर ही रहेंगे। तो अपना आंसर क्या आएगा यहाँ पर, along the axis of rotation, ये ओमेगा होता है। बस डायरेक्शन पूछा गया और बहुत ज्यादा कुछ है ही नहीं इस सवाल में। अगला देख लो, plane electromagnetic wave travelling in a free space, the electric field component oscillate sinusoidally at a frequency of two into ten to the power ten hertz. ये ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड की फ्रीक्वेंसी के बने अपने को किसी ईएम वेव में, ईएम वेव में इलेक्ट्रिक फील्ड भी ऑसिलेट करता है, मैग्नेटिक फील्ड भी ऑसिलेट करता है। तो ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड की फ्रीक्वेंसी ये गिवन है अपने को, है ना, एंड एम्पलीट्यूड जो गिवन है अपने को इलेक्ट्रिक फील्ड का कितना गिवन है, E naught 48 volt per metre. ये ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड गिवन है, सॉरी एम्पलीट्यूड मैं बोल रहा हूँ, मैग्नीट्यूड नहीं एम्पलीट्यूड, है ना, ये मैक्सिमम वैल्यू है इलेक्ट्रिक फील्ड की। Then the amplitude of oscillating magnetic field is, oscillating magnetic field का एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड बताना है, बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है। इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड गिवन है, मैग्नेटिक फील्ड का यहाँ पर एम्पलीट्यूड निकालना है। तो ईबीसी वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगाइए, क्या ईबीसी, है ना, अमर सर ने बताया ना, EBC, E for E naught, B for B naught, C for speed of light. E naught यहाँ पर क्या है, ई नॉट जो है amplitude of electric field, B naught है amplitude of magnetic field, C is the speed of light. B naught निकालना है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ना, क्या करना है, कुछ नहीं करना। ई बी नॉट कितना आ जाएगा, E naught divide by C, E naught divide by C. E naught की वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी, ई नॉट की वैल्यू गिवन है यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड 48 वोल्ट पर मीटर, ऐसा यूनिट में गिवन है डायरेक्ट। स्पीड ऑफ लाइट होती है three into ten to the power eight metre per second, तो कितना हो जाएगा ये 16 टाइम कैंसिल आउट कर देगा, Sixteen into ten to the power minus eight tesla, ये अपने पास मैग्नीट्यूड आ गया, सॉरी एम्पलीट्यूड आ गया मैग्नेटिक फील्ड का, ठीक है। Sixteen into ten to the power minus eight, या फिर इसको हम वन पॉइंट सिक्स बोल सकते हैं। वन पॉइंट सिक्स करेंगे तो टेन का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, पावर कितनी हो जाएगी माइनस एट से माइनस सेवन टेस्ला, टी लिखा हुआ है ना, one point six into ten to the power minus seven tesla, ये आ गया अपने पास एम्पलीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर देख लीजिए, ऑप्शन कौन सा आएगा अपना, ऑप्शन सेकंड। इस क्वेश्चन में बहुत कुछ नहीं था, बताओ, सीधा सीधा फॉर्मूला ही लगा था ना इस क्वेश्चन में भी, सिर्फ एक क्वेश्चन मिला है अभी तक, मैं गिनते हुए आ रहा हूँ, एक क्वेश्चन मिला है जिसमें थोड़ा सा लॉजिक लगा है और वो भी बहुत ज़्यादा टफ लेवल का सवाल नहीं था। फिजिक्स में टोटल हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाना बहुत ही आसान था इस पेपर में, है ना। अगला देख लो क्या है, two bodies of mass nine M, sorry mass M आएगा यहाँ पर, M and nine M are placed at a distance R, ठीक है। दो बॉडी यहाँ पर है, एक का मास स्मॉल एम है और एक का मास है नाइन एम। इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस गिवन है वो अपने गिवन है कितनी, आर गिवन है, कैपिटल आर, है ना। Gravitational potential on the line joining the bodies where the gravitational field equals zero will be. देखो हमको यहाँ पर क्या बताना है, उस पॉइंट पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल बताना है, उस पॉइंट पर अपने को ग्रेविटेशनल पोटेंशियल बताना है जिस पॉइंट पर ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी जो है वो जीरो के बराबर है। तो दो सवाल हो गए। सबसे पहले तो हमको क्या निकालना है, वह पॉइंट निकालना है जहां पर ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो है। सपोज स्मॉल एम मास से एक पॉइंट अपने पास मिला पी, स्मॉल एम मास से जिसकी डिस्टेंस है एक्स, तो नाइन एम से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, आर माइनस एक्स हो जाएगी। ये वह पॉइंट है जहां पर ग्रेविटेशनल फील्ड जो है वो जीरो है। तो इस पॉइंट पर हमको क्या निकालना है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। तो पहले तो इस पॉइंट की लोकेशन निकाल लो, एक्स की वैल्यू, है ना, कैसे निकलेगी, यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक, सॉरी इलेक्ट्रिक बोल रहा हूँ, ग्रेविटेशनल फील्ड है उसको जीरो कर दो, ग्रेविटेशनल फील्ड इस पर जीरो कर दो, तो इस पर जो आएगा gravitational field E due to U M बराबर कितना आ जाएगा, E do E D to nine M. इस पी पॉइंट पर इसके कारण जो ग्रेविटेशनल फील्ड आएगा वो इसके कारण ग्रेविटेशनल फील्ड के बराबर आएंगे, तो दोनों एक दूसरे के ग्रेविटेशनल फील्ड को कैंसिल आउट कर देंगे, तो पोजीशन मिल जाएगी। केवल मैग्नीट्यूड ले रहा हूं, साइन नहीं ले रहा हूं, ठीक है। ई एम कितना आएगा, G M upon X square, इसके कारण यहां पर, और इसके कारण यहां पर कितना आएगा ग्रेविटेशनल फील्ड, जी मास कितना है nine M divide by distance कितनी है आर माइनस एक्स, तो कट क्या रहा है, जी से गया जी, एम से गया एम, तो यहाँ पर कितना बच गया वन बाय एक्स स्क्वायर और यहाँ पर nine by R minus x का स्क्वायर। दोनों तरफ यदि मैं स्क्वायर रूट लूं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या बचेगा अपने पास, वन बाय एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा एक्स, नाइन का हो जाएगा कितना three, and R minus x का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा R minus x. Cross multiply कर देंगे तो आर माइनस एक्स कितना हो जाएगा यहाँ पर थ्री एक्स, आर बराबर कितना हो जाएगा फोर एक्स, तो यहाँ से एक्स कितना आ जाएगा आर बाय फोर। ये अपने को लोकेशन मिल गई, ये आर बाय फोर है तो ये कितना हो जाएगा R minus R by four, three R by four हो जाएगा। तो यहाँ से आर बाय फोर डिस्टेंस पर और यहाँ से three R by four distance पर पोटेंशियल निकाल लो, ठीक है ना। अभी क्या इसको क्लियर कर दूं क्या, चलो नहीं करता हूँ, क्लियर नहीं करता हूँ मैं, अगले पेज पर चलता हूँ। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल निकाल लेते हैं वीपी पर। तो वीपी पर कितना आएगा V D two M plus V D two nine M, है ना। एम के कारण कितना आएगा minus G M upon R, distance कितनी है एक्स डिस्टेंस है, एक्स की वैल्यू कितनी है अपने पास आर बाय फोर है। केवल फॉर्मूला लगाया मैंने ग्रेविटेशनल फील्ड का एंड देन ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का, minus G M upon R, है ना। इसका भी फॉर्मूला क्या होता है, नाइन एम के कारण क्या आई माइनस जी, मास है नाइन एम और डिवाइड बाय नाइन एम से डिस्टेंस कितनी है, देखो नाइन एम से जो डिस्टेंस है थ्री आर बाय फोर है, इसको कैलकुलेट करेंगे R minus R by four three R by four मिलेगा, तो थ्री आर बाय फोर रख दो, थ्री आर बाय फोर, ओके थोड़ा सा अच्छे से लिखता हूँ, थ्री आर बाय फोर। तो यहाँ से कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, थ्री थ्री से नाइन हो जाएगा, ये देखो फोर ऊपर जाएगा कितना हो जाएगा minus four G M upon R minus इस फोर को ऊपर ले जाएंगे, फोर थ्री हो जाएगा ट्वेल्व, तो twelve G M upon R, ठीक है। दोनों के बेस सेम है तो ऐड कर देंगे, minus twelve minus four minus sixteen हो जाएगा, तो minus sixteen G M upon R. ये ग्रेविटेशनल पॉइंट आ गया, सॉरी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आ गया उस पॉइंट पर जिस पॉइंट पर ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो है, ठीक है, minus sixteen G M upon R, okay. तो आंसर आएगा ऑप्शन अपना सेकंड वाला यहाँ पर, ठीक है। ये भी डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, है ना। ये डायरेक्ट कौन सा था अपना फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, मतलब कि जो 15 क्वेश्चन मैंने यहाँ पर, यहाँ पर कराए 21 से सेट एफ सिक्स के 21 से 35 तक के जो क्वेश्चन कराए उनमें मुझे केवल एक क्वेश्चन ऐसा मिला जो फॉर्मूला बेस्ड नहीं है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लगेगा, फॉर्मूला भी लगेगा, उसमें फॉर्मूला भी लग रहा, जो था ना अपना मोमेंटम वाला फोर्स की डायरेक्शन पूछी गई थी, उसमें फॉर्मूला भी लग रहा था, थोड़ा सा लॉजिक भी लग रहा था, और लॉजिक भी इतना बहुत बड़ा हुआ नहीं था, बिल्कुल मॉडरेट लेवल क्वेश्चन था, मतलब कि 15 में से 14 क्वेश्चन तो स्ट्रेट फॉरवर्ड थे यार, बिल्कुल नजर पड़ी आंसर आया, ऐसे क्वेश्चन थे। एक क्वेश्चन में भी थोड़ा सा भी आपने लॉजिक समझा ना मोमेंटम का, आपको यदि पता है कि चेंज इन मोमेंटम जिस डायरेक्शन में होता है, change in momentum directly proportional होता है फोर्स की, और change in momentum directly proportional होता है चेंज इन वेलोसिटी के, तो आपसे वो क्वेश्चन बन जाता है ना। और मुझे उम्मीद है कि आपने किया होगा वो सवाल, ठीक है।
Hello commandos, welcome to Biomentors Classes Online. Hope आप सबके पेपर्स अच्छे गए होंगे। सेक्शन बी आपसे अच्छे से हुआ होगा। लगभग सारे क्वेश्चन सेक्शन बी के बनेंगे आपसे, है ना। और फिर आपके पास तो चॉइस थी कि पांच क्वेश्चन छोड़ना भी है, तो मेरे हिसाब से सेक्शन बी में आपने दस क्वेश्चन बहुत इजीली कर लिए होंगे। चलिए मैच करते हैं कि आप क्या लगा के आए हो, सही सॉल्यूशन क्या था। NEET 23 सेक्शन बी डिस्कस कर रहा हूँ मैं। पहला सवाल है फिगर का है कि what is the equivalent focal length of combination बना बताना है बेटा। तो ध्यान से देखो, एक लेंस ये बन रहा है, है ना, ये प्लेनो कॉन्केव कह सकते हैं इसे। ये है एक लेंस। दूसरा लेंस ये बन रहा है, इसे डबल कॉन्वेक्स कह सकते हैं। और ये भी इसी से सिमिलर है कि तीसरा लेंस बन रहा है, प्लेनो कॉन्केव है ये भी। दो की फोकल लेंथ नेगेटिव में आएंगी, तीसरे के बीच वाले लेंस की फोकल लेंथ पॉजिटिव में आएगी। तो जरा फर्स्ट लेंस अगर मैं देखूं तो फर्स्ट लेंस कुछ इस शेप का बन रहा है। इसमें ध्यान से देखो आर वन तो इन्फिनिटी होगा और are to जो है कितना दिया है रेडियस, कितना दिया है रेडियस, रेडियस ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो are to positive twenty होगा। तो इसकी फोकल लेंथ निकाल लो। अच्छा, ये फर्स्ट और थर्ड एक से दिख रहे होंगे बेटा, ये फर्स्ट और थर्ड ये भी प्लेनो कॉन्केव है, ये भी प्लेनो कॉन्केव है, तो ये फर्स्ट और थर्ड की फोकल लेंथ आएंगी कह सकते हैं हम। तो one upon F one is equal to कर दो one upon F three is equal to formula लगा दो mu minus one, one upon R one minus one upon R two. Mu कितना दिया है बेटा लिक्विड का? अच्छा, फिगर में ही दिया है वन पॉइंट सिक्स, तो one point six minus one, one upon R one की जगह infinity, one upon R two की जगह ट्वेंटी, तो आ गया पॉइंट सिक्स यानी सिक्स बाय टेन और वन बाय ट्वेंटी, तो ये आ गया बेटा सिक्स बाय टू हंड्रेड यानी थ्री बाय हंड्रेड। नेगेटिव में, ये नेगेटिव है क्योंकि, तो माइनस में थ्री बाय हंड्रेड सेंटीमीटर आ जाएगी एफ वन और एफ थ्री। दिख ही रहा होगा दोनों प्लेनो कॉन्केव लेंस हैं, दोनों की फोकल लेंथ नेगेटिव आएगी। नहीं तो निकाल के भी देख लो। जैसे मैं थर्ड लेंस की बात करूं तो थर्ड लेंस का शेप कैसा है, आ, ऐसा, ये ऐसा। तो इसमें आर वन क्या होगा, नेगेटिव साइड आ रहा है तो नेगेटिव ट्वेंटी और are to क्या होगा, इन्फिनिटी। लगा के देखते हैं सेम आ रही है कि नहीं। Mu minus one, One upon R one minus one upon R two, तो म्यू तो वही है one point six minus one, one upon R one यानी minus one upon twenty minus one upon infinity, one upon infinity zero हो गया, ये आ गया पॉइंट सिक्स यानी सिक्स बाय टेन और ये आ गया माइनस वन बाय ट्वेंटी, तो वही का वही आ जाएगा बेटा। देखो तो अगर आपने कर भी लिया तो कोई दिक्कत नहीं है, तो ये भी वही आ जाएगा minus three by hundred centimetre. बाकी सिमेट्री देख के समझ में आना चाहिए कि जो फोकल लेंथ पहले की है वही फोकल लेंथ तीसरे की आएगी। अब बीच वाला बचा है डबल कॉन्वेक्स लेंस, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें 1.5 दिया है। तो इसमें आर वन की बात करूं तो देखो बेटा होता क्या है, पीछे के डिस्टेंस पॉजिटिव आगे के नेगेटिव, तो आर वन जा रहा है पॉजिटिव साइड यानी 20 और सेकंड सरफेस नेगेटिव में आ रही है तो आर टू माइनस ट्वेंटी। तो ये डबल कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ निकालो ये बीच में, तो इसकी फोकल लेंथ को एफ टू नाम दे रहे हैं, mu minus one, one upon R one minus one upon R two, ये हो जाएगा one point five minus one, one upon twenty plus one upon twenty, तो ये हो जाएगा पॉइंट फाइव यानी फाइव बाई टेन और ये टू अपॉन ट्वेंटी यानी वन बाई टेन है ना। पॉइंट फाइव यानी क्या बेटा फाइव बाई टेन और one by twenty plus one by twenty कितना बेटा टू बाई ट्वेंटी, कितना आ जाएगा वन बाई टेन। तो ये आ गया बेटा five upon hundred. Hundred common रखो जिससे एलसीएम वेलसीएम ना लेना पड़े। तो ये है बेटा बीच के लेंथ की फोकल लेंथ, बीच के लेंस की फोकल लेंथ है बेटा ये। बहुत ध्यान से, पहला लेंस कौन सा बन रहा है प्लेनो कॉनकेव, दूसरा तीसरा भी कौन सा बन रहा है प्लेनो कॉनकेव, और बीच वाला कौन सा बन रहा है double convex. Total focal length कैसे आएगी, one upon F equal to one upon F one plus one upon F two plus one upon F three. One upon F one की ही हमने वैल्यू निकाली है माइनस थ्री बाय हंड्रेड, तो minus three by hundred, F two की है फाइव बाय हंड्रेड और वन अपॉन एफ थ्री की है माइनस थ्री बाय हंड्रेड, तो ये आ गया minus six by hundred plus five by hundred, तो ये आ गया बेटा माइनस वन बाय हंड्रेड। तो एफ आ गया माइनस सौ सेंटीमीटर। एफ कितना आ गया बेटा बोलेंगे माइनस में सौ सेंटीमीटर। एफ कितना आ गया बेटा माइनस में सौ सेंटीमीटर। आंसर देखिए दिया है, आंसर देखिए सौ दिया है कि नहीं दिया है। सेकंड आंसर आ गया बेटा, बहुत ध्यान से। अब आप खुद बताइए इस तरह के क्वेश्चंस आपके हुए हैं कि नहीं। ये तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है इस तरह का, इस तरह के क्वेश्चन पहले भी आ चुके हैं। कितने लेंस बन रहे हैं? तीन, तीनों की फोकल लेंथ अलग अलग निकाली और फिर हमने निकाली कंबाइंड फोकल लेंथ। कैसे? One upon F equal to one upon F one plus one upon F two plus one upon F three से, तो आंसर आया माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, अगला क्वेश्चन है मैक्सिमम एक्सेलरेशन एक कार है, कार बना लीजिए एक, ये कार कुछ भी बना लो यार, मुझसे फिगर विगर नहीं बनती है। ये कार है, इसमें इसके फ्लोर पे एक बॉडी रखी है, इसके फ्लोर पे कोई ब्लॉक रखा है मान लो, तो हमें बताना है कार का एक्सेलरेशन क्या हो कि ये ब्लॉक जो है स्टेशनरी रहे, lying on the floor of the car remain stationary. Car किस एक्सेलरेशन से मूव करे कि ब्लॉक स्टेशनरी ही रहे, ब्लॉक उसके फ्लोर पे स्टेशनरी ही रहे। ब्लॉक स्टेशनरी क्यों रहेगा? फ्रिक्शनल फोर्स के कारण। और फ्रिक्शनल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? म्यू आर, है ना। फ्रिक्शनल फोर्स की बात करो, फ्रिक्शनल फोर्स कितना होता है बेटा? Mu R. अच्छा, नॉर्मल रिएक्शन किसे बैलेंस करेगा? वेट को, एम जी को। तो म्यू आर की जगह क्या लिख दो? एम जी, और फोर्स की जगह क्या लिख दो? Mass into acceleration. Frictional force कितना होता है? म्यू आर। म्यू आर की जगह क्या लिख दो? एम जी, और फोर्स की जगह क्या लिख दो? एम ए। सॉल्व करो इसे एक्सेलरेशन के लिए। कितना आसान सवाल, मास से मास कट गया, एक्सेलरेशन आ गया म्यू इंटू जी। क्या म्यू दिया हुआ है? म्यू दिया हुआ है कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक पॉइंट वन फाइव, यानी पंद्रह बटे सौ, और ग्रेविटी लेना है दस, तो पंद्रह बटे दस यानी वन पॉइंट फाइव आ गया बेटा। मैक्सिमम एक्सेलरेशन आ गया कार का one point five metre per second square. अब आप बताइए कहाँ टफ था ये? मैक्सिमम एक्सेलरेशन कितना आ गया बेटा? One point five metre per second square. बहुत ध्यान से, फ्रिक्शनल फोर्स कितना होता है? म्यू आर। फोर्स की जगह लिखो mass into acceleration, mu R की जगह लिखो मास इंटू ग्रेविटी। सॉल्व करो एक्सेलरेशन के लिए। अगला क्वेश्चन, अगला अच्छा क्वेश्चन है, satellite is orbiting just above the surface of earth. ये ध्यान रखना, मतलब रेडियस की जगह हमें अर्थ का रेडियस लेना है with a period of T. Time period कितना है? टी। डेंसिटी कितनी है? डी। और जी क्या है? ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। तो ये three pi by G D क्या बता रहा है वो हमें बताना है। Three pi by G D क्या बता रहा है वो हमें बताना है। तो सवाल हम स्टार्ट कहाँ से ले वो ध्यान से देखो। टाइम पीरियड की बात है तो टाइम पीरियड से सवाल स्टार्ट करो। टाइम बराबर क्या होता है? Distance upon velocity. एक चक्कर में कोई चीज कितना चलती है? टू पाई आर. और वेलोसिटी की जगह लिख दो ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला, रूट में G M by R. Velocity की जगह क्या लिख दो? वेलोसिटी का फॉर्मूला, रूट में G M by R. Velocity की जगह क्या लिख दो? वेलोसिटी का फॉर्मूला, रूट में जी एम बाय आर. अब ये रूट वूट दिख रहा है, स्क्वेयरिंग कर दो तो आ जाएगा four pi square R square upon G M upon R.
क्या आ जाएगा? Four pi square R square upon G M upon R, ये आर ऊपर चला जाएगा, क्या आ जाएगा? टी स्क्वायर बराबर four pi square R cube upon G M. क्या आ जाएगा बेटा? टी स्क्वायर बराबर four pi square R cube by G M. ठीक है बेटा, अभी तो आंसर मैच नहीं हो रहा है कुछ भी, तो ये मास को हटा दो। मास क्या होता है? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। कैसे पता चलेगा मास हटाना है? क्योंकि डेंसिटी की बातें हैं, तो मास की जगह क्या लिख दो? Four pi square R cube, board गड़बड़ कर रहा है बेटा थोड़ा, अपॉन ये जी है बेटा, ये एम है। मास की जगह लिख दिया, डेंसिटी को किससे लिखा गया? डी से, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। मास को क्या लिख दिया बेटा? Density into volume. अब वॉल्यूम को हटा दो, ये टी स्क्वायर की बातें हो रही हैं, वॉल्यूम को कैसे हटा दो? जी डी, वॉल्यूम की जगह लिख दो four by three pi R cube. Volume की जगह क्या लिख दो बेटा? बोलेंगे four by three pi R cube. Volume of sphere क्या होता है? Four by three pi R cube. तो आर क्यूब से आर क्यूब कट गया, फोर से फोर कट गया, एक पाई से एक पाई कट गया, क्या आ गया दिख रहा हो तो टी स्क्वायर बराबर ये थ्री ऊपर गया, three pi by G D, शायद यही है three pi by G D. तो देखो three pi by G D किसके इक्वल है? Three pi by G D equal है टी स्क्वायर के। अच्छा क्वेश्चन, बेसिक का क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन बेटा, ध्यान से देखो। तो आंसर क्या आ गया? फर्स्ट आंसर आ गया ए। बहुत ध्यान से, टाइम की बात है, तो two pi R by V, velocity की जगह लिखा रूट में G M by R, root हटाने के लिए स्क्वेयरिंग की, मास को हटाया डेंसिटी इंटू वॉल्यूम से, वॉल्यूम को लिखा four by three pi R cube, सारा कुछ बेसिक। तो आंसर आ गया कितना? Three pi by G D किसके इक्वल है? टी स्क्वायर के इक्वल है। Three pi by G D किसके इक्वल है बेटा? बोलेंगे टी स्क्वायर के इक्वल है। अगला एक फिगर दी है सिंपल हार्मोनिक मोशन का, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दिया है, एक्सेलरेशन निकालना है दो सेकेंड पे। दो सेकेंड पे देखो पार्टिकल एक्सट्रीम पोजीशन पे है, दो सेकेंड, टाइम पीरियड कितना है बेटा? आठ सेकेंड। आठ सेकेंड कैसे बेटा? मीन पोजीशन से चालू हुआ है, कैसे पता चला? ग्राफ देख के। जो पार्टिकल मीन पोजीशन से चालू होता है उसका ग्राफ साइनोसॉइडल होता है। तो यहाँ से चालू हुआ, दो सेकंड में ऊपर गया होगा, फिर दो ही सेकंड में नीचे आया होगा, फिर दो सेकंड में इधर गया होगा, फिर दो सेकंड में लौटा होगा। इस तरह से उसका टाइम पीरियड आठ सेकंड होगा तो आठ सेकंड दिया है। कुल मिला के ये कि दो सेकंड बाद पार्टिकल एक्सट्रीम पोजीशन पर है। दो सेकंड बाद पार्टिकल कहाँ पर है बेटा बोलेंगे एक्सट्रीम पोजीशन पर है। तो एक्सट्रीम पोजीशन पे एक्सेलरेशन याद करो क्या होता है मैक्सिमम। एक्सट्रीम पोजीशन पे एक्सेलरेशन क्या होता है मैक्सिमम, और मैक्सिमम एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है minus omega square A. Maximum acceleration का फॉर्मूला क्या होता है minus omega square A. Omega की जगह क्या लिख सकते हैं बेटा two pi by T. Omega की जगह क्या लिख सकते हैं टू पाई बाय टी और इंटू ए, ए यानी एम्पलीट्यूड। अब जरा इसे भरो, माइनस में हो जाएगा four pi square upon T square into A, तो माइनस में four pi square, time period कितना है देखो आठ, ये टाइम पीरियड मतलब क्या होता है एक चक्कर में लगा टाइम, तो एक चक्कर देखो कितनी देर में पूरा हो रहा है आठ सेकंड में, तो यहाँ लिखो सिक्सटी फोर और एम्पलीट्यूड कितना है देखो फिगर में वन, तो चार से कट गया, आंसर आ गया minus pi square by sixteen. क्या इसी फॉर्म में दिया है? बिल्कुल इसी फॉर्म में दिया है। आंसर आ जाएगा थ्री माइनस में pi square by sixteen, answer आ जाएगा थ्री माइनस में पाई स्क्वायर बाय सिक्सटीन। बहुत ध्यान से, दो सेकेंड बाद पार्टिकल कहाँ होगा एक्सट्रीम पोजीशन पे। एक्सट्रीम पोजीशन पे हमें एक्सेलरेशन निकालना है। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है minus omega square A. Extreme position पे एक्सेलरेशन कितना होता है minus omega square A. Omega की जगह क्या लिख सकते हैं two pi by T, time period graph में दिया हुआ है, एम्पलीट्यूड ग्राफ में दिया हुआ है। आंसर आ गया माइनस में pi square by sixteen, answer आ गया माइनस में पाई स्क्वायर बाय सिक्सटीन। आगे देखिए, अच्छा ये लॉजिक गेट का सवाल है, इसका ट्रुथ टेबल बनाना है, इसका ट्रुथ टेबल बनाना है, इसका ट्रुथ टेबल बनाना है। तो ये है क्या बेटा, ध्यान से देखो, ये इसको सिंबॉलिकली लिखेंगे, इसे सिंपल मेथड से भी कर सकते हैं, डी मॉर्गन्स थ्योरम से भी कर सकते हैं। मान लो आपको सिंपल मेथड से करना है, क्योंकि ए और बी आपको इस फॉर्म में दिए ना, चलो इस सिंपल मेथड से करते हैं। ए कितना zero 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 one, De Morgan's theorem से भी मैं आपको सिंपल बता सकता हूँ, अभी मैं ऐसे कर देता हूँ। फिर देखो ए का नॉट निकालना है, ए का नॉट यानी ए को उल्टा कर दो वन वन जीरो जीरो। फिर बी का नॉट निकालना है, बी का नॉट कैसे आएगा, बी को उल्टा कर दो वन जीरो वन जीरो। फिर दोनों का क्या निकालना है, देखो दोनों का एंड निकालना है। ये किसका सिंबल होता है बेटा, दोनों का एंड निकालना है, किसका, ए नॉट का और बी नॉट का। तो इन दोनों का एंड निकालो, इन दोनों का एंड हो जाएगा एंड निकल रहा है दोनों का, तो एंड को किससे लिख रहे हैं, डॉट से। ये एंड निकाल रहा हूं, वन एंड में दोनों वन होने पे ही वन आता है, बाकी जीरो आता है, वन जीरो जीरो जीरो। फिर ध्यान से देखो ये एंड निकल गया, अब इसका भी नॉट निकालना है, अब इसका नॉट निकालना है, अब इसका नॉट निकालना है, क्या हो जाएगा जीरो वन वन वन, इसका नॉट क्या हो जाएगा जीरो वन वन वन, इसका उल्टा कर दो जीरो वन वन वन। तो ध्यान से देखो बस जीरो जीरो पे ही जीरो आ रहा है। अच्छा वैसे बने हुए हैं ना जीरो वन वन वन, तो आंसर आ गया फर्स्ट, आंसर आ गया फर्स्ट। ये है बेटा देखो जीरो वन वन वन, बाकी अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है। तो जीरो वन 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 यानी आंसर क्या आ गया बेटा बोलेंगे फर्स्ट, जीरो वन वन यानी आंसर क्या आ गया बेटा बोलेंगे फर्स्ट। समझ रहे हो, बजाय डी मॉर्गन्स थ्योरम के मैंने इसे सिंपल मेथड से कर दिया। ए और बी तो आपको क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, दोनों का नॉट निकालो, सिंबल पढ़ने आने चाहिए आपको। ये नॉट है, ये नॉट है, ये एंड है। नॉट यानी क्या होता है उल्टा, फिर एंड कैसे निकालेंगे, एंड में क्या होता है बस दो बार जब वन होता है तो ही वन आता है, नहीं तो जीरो आता है। क्लियर है। और फिर एंड का हमें नॉट निकालना है, ये भी नॉट है, एंड का हमें नॉट निकालना है तो एंड निकाल के उल्टा कर दो, तो एंड का नॉट निकालना है तो आंसर आ गया फर्स्ट, आंसर आ गया फर्स्ट। ठीक है बेटा, और आगे बढ़ रहे हैं। अगला एक हॉरिजॉन्टल ब्रिज है, built across a river. A student standing on the bridge throw a small ball vertically upward with velocity चार। The ball strikes the water surface after चार second. Height of the bridge निकालना है। एक बच्चा है, ये जमीन है, ये ब्रिज पे खड़ा है, ब्रिज की हाइट निकालना है। बच्चे ने ब्रिज पे खड़े होके बॉल फेंकी ऊपर, जो कुल मिला के ऐसे आएगी नीचे, है ना, पहले वो ऊपर जाएगी, फिर सेम लेवल पे आएगी और फिर नीचे जाएगी। तो चार सेकंड लग रहा है बेटा पूरे मोशन में। बॉल को कैसे फेंका गया है समझ रहे हो ना, ऐसे। तो बॉल कुछ इस तरह से घूमती हुई नीचे आई है, तो टोटल टाइम ले रही है चार सेकंड। पहले बात करो बॉल के ऊपर जाने की, यानी ओ ए की। फॉर्मूला लगा दो, v बराबर u plus A T. Top most point पे वेलोसिटी जीरो होगी, इनिशियल वेलोसिटी कितनी दी है चार, एक्सेलरेशन माइनस दस, टाइम को नाम दे दो टी वन, तो टी वन आ गया चार बटे दस यानी पॉइंट फोर सेकेंड, यानी पॉइंट फोर सेकेंड में बॉल ऊपर गई।
पॉइंट फोर सेकेंड में बॉल ऊपर गई। फिर देखो बॉल नीचे भी आ रही है ए से बी तक, तो जितनी देर में ऊपर गई होगी उतनी देर में ही नीचे आएगी। तो पॉइंट फोर सेकेंड में ही ए से बी तक आई। ओ से ए तक कितनी देर में गई? पॉइंट फोर सेकेंड में। तो ए से बी तक भी कितनी देर में आएगी? पॉइंट फोर सेकेंड में। तो सवाल उठता है ब्रिज को कितनी देर में क्रॉस करेगी, बी से सी तक कितनी देर में आएगी? टोटल टाइम दिया है चार सेकेंड, टोटल टाइम दिया है चार सेकेंड। तो ब्रिज को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा? चार में से घटा दो पॉइंट फोर और पॉइंट फोर को, यानी पॉइंट एट को, तो थ्री पॉइंट टू सेकेंड। बिल्कुल बेसिक से मैं बता रहा हूँ। तो तीन पॉइंट टू सेकेंड में वो ब्रिज को क्रॉस करेगी। अब हमें बताना है ब्रिज की हाइट। थ्री पॉइंट टू सेकेंड में ब्रिज को क्रॉस कर रही है। अब हमें बताना है ब्रिज की हाइट। थ्री पॉइंट टू सेकेंड में ब्रिज को क्रॉस कर रही है। अब हमें बताना है ब्रिज की हाइट। फिर से समझ लो, ब्रिज पे खड़े होके बॉल को फेंका तो बॉल ऊपर जाएगी, फिर लौटेगी सेम लेवल पे, फिर नीचे आएगी। ऊपर जाने में कितना टाइम लगा? पॉइंट फोर सेकेंड। तो यहाँ तक आने में भी कितना टाइम लगेगा? पॉइंट फोर सेकेंड। तो ब्रिज को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा? थ्री पॉइंट टू सेकेंड, क्योंकि पूरा टाइम दिया है चार सेकेंड। अब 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 केवल ब्रिज की बात करो, फॉर्मूला लगा दो S equal to U T plus half A T square. Bridge की हाइट हमें निकालना है। इनिशियल वेलोसिटी क्या होता क्या है बेटा? जिस स्पीड से हम बॉल को ऊपर फेंकते हैं चार, उसी स्पीड से बॉल क्रॉस करेगी उस पर्टिकुलर पॉइंट को। तो यहाँ स्पीड चार होगी ब्रिज को क्रॉस करने वाली इनिशियल स्पीड। चार की स्पीड से चीज को फेंका था ना बेटा, तो चार की स्पीड से वही लौटेगी जब वो ब्रिज को क्रॉस करेगी। तो इनिशियल वेलोसिटी चार ले लो, टाइम की जगह थ्री पॉइंट टू ले लो, हाफ की जगह हाफ ले लो, एक्सेलरेशन की जगह दस ले लो और टाइम के स्क्वायर की जगह थ्री पॉइंट टू का स्क्वायर ले लो। यहाँ आपको ये याद होना चाहिए कि जिस स्पीड से बॉल ब्रिज से फेंकी गई है उसी स्पीड से वो ब्रिज को क्रॉस करेगी। जिस स्पीड से हम बॉल को ब्रिज से फेंकते हैं उसी स्पीड से वो ब्रिज को क्रॉस करती है। सॉल्व कर लो एस के लिए, कितना हो जाएगा? Four twelve point eight plus ये फाइव इंटू इसको लिख देंगे thirty two by ten, thirty two by ten, दो से काट दो, सोलह पाँच सोलह पाँच, पाँच से पाँच को काट दो, twelve point eight plus two fifty six by five है ना। सोलह का स्क्वायर कितना हुआ बेटा? बोलेंगे two fifty six. Two fifty six को फाइव से डिवाइड करो, twelve point eight plus फाइव फाइव ज़ा फाइव वन ज़ा पॉइंट टू, फिफ्टी वन पॉइंट टू। जोड़ो ट्वेल्व पॉइंट एट और fifty one point two, fifty one point two में पॉइंट एट जोड़ दिया तो फिफ्टी टू, फिफ्टी टू और बारह सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर मीटर आ गई टावर की हाइट। क्या दी हुई है? बिल्कुल दी हुई है। सेकंड आंसर आएगा सिक्सटी फोर मीटर। टावर की हाइट कितनी आ गई बेटा बोलेंगे सिक्सटी फोर मीटर। टावर की हाइट कितनी आ गई बेटा बोलेंगे सिक्सटी फोर मीटर। बहुत ध्यान से पॉइंट फोर सेकंड में बॉल ऊपर गई, पॉइंट फोर सेकंड में ही नीचे आएगी, तो ब्रिज को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा? थ्री पॉइंट टू सेकंड। चार की स्पीड से फेंका था तो चार की स्पीड से ब्रिज को क्रॉस करेगी। फॉर्मूला लगाया S is equal to U T plus half A T square, वो सॉल्व किया एस के लिए, आंसर आया सिक्सटी फोर मीटर। आंसर क्या आया बेटा बोलेंगे सिक्सटी फोर मीटर। क्लियर है? और आगे बढ़ते हैं। दो लेंसेज हैं सेम फोकल लेंथ के हैं एफ, एक कॉन्वेक्स है एक कॉनकेव है। अच्छा सेम फोकल लेंथ के कांटेक्ट में रखेंगे तो इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालना है। ये फॉर्मूला लगेगा one by F equivalent equal to one by F one plus one by F two. तो वन बाय एफ इक्विवेलेंट आ जाएगा, एफ वन की जगह भी एफ लिखो लेकिन एफ टू की जगह माइनस एफ लिखो। ऐसा क्यों? एफ वन की जगह हम एफ लिख रहे हैं, एफ टू की जगह माइनस एफ। क्यों? क्योंकि एक कॉन्वेक्स है तो जो कॉन्वेक्स है वो पॉजिटिव और एक कॉनकेव है, जो कॉनकेव है वो उसकी फोकल लेंथ नेगेटिव में ली। कॉन्वेक्स की फोकल लेंथ हमने पॉजिटिव ली, कॉनकेव की फोकल लेंथ हमने नेगेटिव ली, तो ये तो कैंसिल ही हो गया बेटा। तो one by F equivalent equal to zero निकालना क्या है? फोकल लेंथ ही निकालना है। तो एफ इक्विवेलेंट हो जाएगा वन बाय जीरो यानी इन्फिनिटी, मतलब उसकी इक्विवेलेंट फोकल लेंथ क्या हो जाएगी? इन्फिनिटी, यानी आंसर आ जाएगा थ्री। मतलब वो लेंस बचेंगे ही नहीं। इन पे अगर हम पैरेलल लाइट डालेंगे तो वो कहाँ मिलाएंगे? फिर इन्फिनिटी से लाइट डालेंगे तो वो लाइट इन्फिनिटी पे ही मिलेगी। मतलब ये ग्लास स्लैब की तरह काम करने लगेंगे, कांच का टुकड़ा बन जाएंगे बेटा, लेंस रह ही नहीं जाएंगे, दोनों एक दूसरे को ख़त्म कर देंगे। अगर फोकल लेंथ की बजाय पावर पूछी होती तो पावर होता है वन अपॉन एफ, तो पावर आती ज़ीरो, यानी ज़ीरो पावर के लेंस बन जाते। लेकिन हमसे फोकल लेंथ ही पूछी है तो फोकल लेंथ आ गई, ध्यान से देखो इन्फिनिटी, फोकल लेंथ आ गई इन्फिनिटी। एफ वन की जगह भी एफ लिखा, एफ टू की जगह माइनस एफ लिखा, तो एफ इक्विवेलेंट आ गया इन्फिनिटी, तो पावर इक्विवेलेंट आ गया बेटा बोलेंगे ज़ीरो। एफ इक्विवेलेंट आ गया इन्फिनिटी, तो पावर इक्विवेलेंट आ गया बेटा बोलेंगे ज़ीरो। क्लियर है?
अगला एक करंट कैरिंग वायर है, करंट कितनी वेल फ्लो हो रही है, आई पॉजिटिव एक्स एक्सिस के अलोंग, ठीक है। लेंथ कितनी है, एल, इसे मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो इस पे फोर्स कितना लगेगा वो बताना है। स्केलर फॉर्म में फोर्स का फॉर्मूला होता है B I L sine theta. इसे वेक्टर फॉर्म में क्या लिखते हैं बेटा, I into L cross B. किसी कंडक्टर पे लगने वाला फोर्स क्या होता है, B I L sine theta. किसी कंडक्टर पे लगने वाला फोर्स कितना होता है, B I L sine theta. इसको वेक्टर फॉर्म में क्या लिखते हैं, I into L cross B. Clear है? तो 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 आई कितना दिया है, आई को आई ही लिखो, एल क्रॉस बी, एल को क्या लिखोगे, लेंथ है कितनी, एल है लेकिन एक्स एक्सिस के अलोंग है, एल आई लिख दो। इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकालो किसके साथ, बी के साथ। तो बी तो ये दिया है two I plus three J minus four K, ऐसा। ये सब पे कैप है यानी सब यूनिट वेक्टर से। इसका और इसका मुझे क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है, इसका और इसका मुझे क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है। क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकलता है पता है, ऊपर क्या लिख दो आई जे के, फिर इसके कोफिशिएंट तो एल जीरो जीरो, क्योंकि इसमें केवल आई है, जे और के तो है नहीं, और उसमें लिखो टू थ्री माइनस फोर, ऊपर साइन लगाओ प्लस माइनस प्लस और इसे सॉल्व करो। आई पॉजिटिव में लेते हैं, जे नेगेटिव में, के पॉजिटिव में, और ये वाला आई बाहर है, कैपिटल आई यानी करंट, तो ये आ जाएगा आई। जो लेते हैं बेटा उसके नीचे वाले छोड़ देते हैं, उसके बगल वाले, ये छोड़ दो, ये छोड़ दो, ये मैं मान के चल रहा हूँ आपको आता है डिटर्मिनेंट सॉल्व करना। तो जीरो माइनस जीरो आई नहीं आएगा, माइनस जे, जे को नेगेटिव में लो, जे को लिया तो जे के नीचे वाले छोड़ दो, जे के बगल वाले छोड़ दो, ये छोड़ दो, ये छोड़ दो, ये माइनस ये आएगा, तो ये आएगा minus four L minus zero, है ना बेटा। एल का इंटू माइनस फोर से हुआ तो माइनस फोर एल, और टू का इंटू जीरो से हुआ तो जीरो, प्लस के, के लिया बेटा तो के के नीचे वाले छोड़ दो, के के बगल वाले छोड़ दो, ये चीज मिट जाएगी, है ना। के लिया तो क्या करूं, के के नीचे वाले छोड़ दो, के के बगल वाले छोड़ दो, तो थ्री एल माइनस जीरो ऐसा आ जाएगा बेटा। के के लिए ये छोड़ा, ये छोड़ा, थ्री एल माइनस जीरो, तो ये आ गया बेटा आई।
ये आ गया four L J plus three L K, J और के यूनिट वेक्टर है। Four L J plus three L K, length भी कॉमन ले लो तो आई इंटू एल, ब्रैकेट में क्या बचा फोर जे प्लस थ्री के, इतना फोर्स लगेगा बेटा करंट कैरिंग कंडक्टर पे। तो इस फॉर्म में तो आंसर ही नहीं दिया है, आंसर तो स्केलर फॉर्म में दिया है। तो इसका मैग्नीट्यूड निकाल लो वेक्टर का। किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकलता है बेटा, रूट लगाते हैं और ये देखते हैं आई के साथ क्या है, तो आई तो है ही नहीं, जे के साथ क्या है, तो जे के साथ फोर है तो फोर का स्क्वायर, ऐसे निकालते हैं किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड। के के साथ क्या है थ्री, तो थ्री का स्क्वायर, तो ये फाइव आ जाएगा, सोलह और नौ पाँच, तो फाइव आई एल। बहुत अच्छा सवाल, तो आंसर आ जाएगा फाइव आई एल, रूट में नहीं आएगा। सेकंड आंसर आएगा five I L, second answer आएगा बेटा five I L, second answer आएगा फाइव आई एल। तो याद होना चाहिए किसी करंट कैरिंग कंडक्टर पे फोर्स कितना लगता है, B I L sine theta. इसको वेक्टर फॉर्म में क्या लिखते हैं, I into L cross B. इसको वेक्टर फॉर्म में क्या लिखते हैं, तो वेक्टर फॉर्म में आपको फोर्स निकालना आ गया। क्या होता है फोर्स का वेक्टर एक्सप्रेशन, आई ब्रैकेट में L cross B, length X axis के अलोंग है तो उसे एल आई लिखा, इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है two I plus three J minus four K से। क्लियर है, आंसर आ गया सेकंड वाला यानी बी। चलिए और आगे बढ़ते हैं। एक बुलेट है, उसको फायर किया है यू वेलोसिटी से, ठीक है, तो ये 24 सेंटीमीटर चलने के बाद इसकी वेलोसिटी हो गई you by three. 24 centimetre चलने के बाद इसकी वेलोसिटी हो गई you by three. तो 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 कितना और चलने के बाद ये रेस्ट में आ जाएगा ये बताना है। रेस्ट में आ जाएगा यानी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। अच्छा, हमें total length of the block निकालना है पूरी, मतलब पहले तो ए से बी तक गया, फिर बी से सी तक गया, तो हमें बी सी ही नहीं बताना, हमें टोटल लेंथ बताना है, ए सी ही बताना है। तो एक बार हम बात करेंगे ए से बी तक की और एक बार हम बात करेंगे ए से सी तक की, बार बार इस एक पॉइंट को लेंगे। क्वेश्चन समझो, ए पॉइंट पे वेलोसिटी कितनी है यू, 24 सेंटीमीटर चलने के बाद कितनी हो गई you by three, तो कितना चलने के बाद वो रुक जाएगा ये नहीं बताना, हमें शुरुआती लेंथ बताना है कि टोटल लेंथ कितनी होगी ब्लॉक की जब वो रुक जाएगा। पहले ए से बी तक की बात करो और ये फॉर्मूला लगाओ। फाइनल वेलोसिटी कितनी है you by three का होल स्क्वायर, you की जगह यू लिखो, टू की जगह टू लिखो, ए निकाल लो, एस की जगह 24 लिखो, तो ये आ गया 48 है, दिख रहा हो तो is equal to U square by nine, उसको इधर ले आओ तो माइनस यू स्क्वायर, तो ये हो गया minus eight U square by nine, forty eight है, आठ से काट दो एट सिक्स तो एक्सेलरेशन आ गया, दिख रहा हो तो minus U square by fifty four. Acceleration कितना आ गया बेटा, नाइन सिक्स फिफ्टी फोर। एक्सेलरेशन कितना आ गया माइनस में U square by fifty four. समझ में आया क्या हुआ, कौन सा फॉर्मूला लगाया, V square equal to U square plus two A S. V की जगह लिखा you by three, you की जगह लिखा यू और एक्सेलरेशन निकाल लिया। अब बात करो पूरी ए से सी तक की, सेम फॉर्मूला लगाओ, सेम फॉर्मूला लगाओ तो फाइनल वेलोसिटी तो जीरो हो गई, यू की जगह यू ही लिखो, टू की जगह टू लिखो, एक्सेलरेशन नेगेटिव में है, minus U square by fifty four और एस निकालना है, ये एस कौन सा आएगा पूरा ए से सी तक का, और हमें निकालना भी यही है टोटल लेंथ। सॉल्व कर लो एस के लिए, तो two U square by fifty four into S is equal to U square, U square से यू स्क्वायर कट गया, ये ट्वेंटी सेवन सा, तो एस आ गया सत्ताईस सेंटीमीटर। अगर मीटर में चौबीस दिया होता तो आंसर मीटर में आता, चौबीस दिया है सेंटीमीटर में तो आंसर भी आएगा सेंटीमीटर में। आंसर आ गया ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। टोटल लेंथ कितनी हो गई बेटा बोलेंगे ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। ये नाम के हैं बेटा सेक्शन बी, देख लीजिए सारे सवाल ऐसे हैं कि आप कर सकते थे, फिर आपको तो छूट थी कि पांच सवाल छोड़ना है, तो बहुत इजीली आप सेक्शन भी कर सकते थे। कितना आ गया बेटा ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर, बहुत ध्यान से। और आगे बढ़ते हैं, एक रेजिस्टेंस है उसका जीरो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे रेजिस्टेंस दो ओम दिया है तो आर जीरो है दो ओम, और सिक्स पॉइंट एट ओम दिया अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो आर टी दिया है अस्सी डिग्री, एट्टी डिग्री नहीं, six point eight ohm. Change in temperature कितना दिया है अस्सी माइनस जीरो यानी अस्सी। तो हमें निकालना क्या है टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, इसे अल्फा से लिखते हैं, अल्फा निकालना है। क्या होता है formula R T equal to R naught one plus alpha delta T. क्या होता है फॉर्मूला बेटा बोलेंगे R T equal to R naught one plus alpha delta T. तो आर टी की जगह लिखो six point eight, R naught की जगह टू, वन की जगह वन, अल्फा निकालना है डेल्टा टी की जगह अस्सी। बहुत ध्यान से सॉल्व करो, दो से काट दो, थ्री पॉइंट फोर। तो ये आगे दिख रहा हो तो यहाँ कर देता हूँ, थ्री पॉइंट फोर बराबर वन प्लस एट्टी अल्फा, वन को इधर ले आओ तो टू पॉइंट फोर हो जाएगा। टू पॉइंट फोर बराबर एट्टी अल्फा, इसे लिख दो ट्वेंटी फोर बाय टेन बराबर एट्टी अल्फा। आठ से काट दो, टेन ज़ा थ्री ज़ा, अल्फा आ गया दिख रहा हो तो थ्री बाय हंड्रेड, तो अल्फा आ गया थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू। यूनिट क्या होती है पर डिग्री सेंटीग्रेड। अल्फा यानी टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस कितना आ गया थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू, यानी आंसर आ गया बी, थ्री इंटू टेन की power minus two पर डिग्री सेंटीग्रेड। बहुत ध्यान से फॉर्मूला आपको याद आना चाहिए। क्या होता है R T equal to R naught one plus alpha delta T. R T equal to क्या होता है बेटा बोलेंगे R naught one plus alpha delta T, और सॉल्व करो इसे अल्फा के लिए। समझ में आ रहा है? बहुत ध्यान से। और आगे बढ़ते हैं। ये अच्छा सवाल है, बहुत ध्यान से इसे कीजिएगा। ये एक डाइपोल है, डाइपोल समझते हो, जिसमें दो इक्वल और अपोजिट चार्ज रखे हो पास पास। तो ये तीन सेंटीमीटर सेंटर से, ये तीन सेंटीमीटर सेंटर से, तो डायपोल की लेंथ को टू ए से लिखते हैं। तो टू ए आ गया छः सेंटीमीटर, टू ए आ गया छः सेंटीमीटर। डायपोल की लेंथ कितनी है बेटा बोलेंगे छः सेंटीमीटर, ठीक है। और सेंटर से पाँच सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे ये आपको are they दिया है, आपको इलेक्ट्रिक क्या निकालना है, पोटेंशियल। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल यानी वी निकालना है, ध्यान रखना, लेकिन टेन की पावर टू वोल्ट में निकालना है। मतलब मतलब मैं समझाऊंगा। एक डायपोल दिया है, डायपोल की एक्सिस पर एक पॉइंट है और पी पॉइंट पर हमें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है। तो डायपोल के एक्सिस पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालने के हमने दो फॉर्मूले लिखे हैं। एक तो लिखा है P upon R square minus A square और एक लिखा है one by four pi epsilon naught, जिसमें हम डायपोल को छोटा मान लेते हैं P upon small P upon R square, जिसमें हम डायपोल को छोटा मान लेते हैं, ए को नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो सवाल उठता है कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे? नेचुरल है छोटा ही वाला लगाएंगे, ज़्यादातर सवालों में छोटा वाला लगता है, लेकिन इस सवाल में नहीं लगेगा, ये वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा। बहुत ध्यान से लगा के देखो, आंसर नहीं आएगा। इसमें पूरा फॉर्मूला लगेगा। क्यों? बहुत ध्यान से सुनना। डायपोल की लेंथ कितनी दी है? छह सेंटीमीटर।
जबकि आर कितना दिया है? पाँच सेंटीमीटर। तो क्या डायपोल की लेंथ आर के टर्म्स में छोटी है? बिल्कुल नहीं है बेटा, बड़ी है। डायपोल की लेंथ कितनी दी है? छह सेंटीमीटर टोटल टू ए, जबकि डिस्टेंस कितना दिया है? पाँच सेंटीमीटर। तो क्या डायपोल की लेंथ डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में छोटी है? नहीं है। नहीं है मतलब ये फॉर्मूला नहीं लगेगा, कंप्लीट फॉर्मूला लगेगा, बहुत ध्यान से। तो one by four pi epsilon naught को कह रहे हैं के लिखना है, ठीक है। तो एक्सेस का फॉर्मूला लगाया बड़ा वाला, क्यों? डायपोल को छोटा नहीं मान सकते, है ना। ए जो है वो छोटा नहीं है बेटा आर के कंपैरिजन में। इसको कह रहे हैं के लिखो, पी को लिख दो Q into two A upon R square minus A square. K की जगह के, क्यू की जगह क्यू की जगह क्यू ही लिखना है, तो क्यू की जगह क्यू लिख दिया। डायपोल की ओवरऑल लेंथ कितनी दी है? डायपोल की ओवरऑल लेंथ पूरी छह सेंटीमीटर, तो यहां लिख दो छह बटे सौ। आर कितना दिया है? पांच सेंटीमीटर, पांच बटे सौ, लेकिन इसका स्क्वायर करना है, माइनस डायपोल की पूरी लेंथ तो है छः, तो आधी लेंथ कितनी होगी, यानी ए कितना होगा? तीन, तो लेकिन सेंटीमीटर में तो तीन बटे सौ का स्क्वायर, इससे ही आंसर आएगा, ध्यान रखना। डायपोल को छोटा नहीं मान सकते, डिस्टेंस कम दिया है, डायपोल की लेंथ ज़्यादा दी है, तो आपको लगाना है पूरा फॉर्मूला, ठीक है बेटा। तो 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 K Q six by hundred solve करो, upon five by hundred, twenty five by hundred का square minus nine by hundred का स्क्वायर, ये हो गया बेटा K Q six by hundred, पच्चीस बाय हंड्रेड का square minus nine by hundred का स्क्वायर, तो सिक्सटीन बाय हंड्रेड का स्क्वायर, पच्चीस माइनस नौ बेटा सोलह, ऐसा। तो एक हंड्रेड से एक हंड्रेड कट गया, दिख रहा हो तो दिख रहा है, और ये वाला हंड्रेड ऊपर गया, तो के और कुछ तो नहीं है, टू ए, हाँ, K Q six upon sixteen into hundred, hundred को लिख सकते हैं टेन की पावर टू, तो इसी के फॉर्म में लिखना है टेन की पावर टू वोल्ट में, मतलब ये हो गया हमारा आंसर, ये हो गया हमारा आंसर। आंसर को हमें किस में लिखना है? टेन की पावर टू वोल्ट में, तो ये काट दो टू सा। अच्छा सवाल बेटा, Three K Q by eight into ten की पावर टू वोल्ट। हमें टेन की पावर टू वोल्ट में ही आंसर लिखना है, तो आंसर आ गया three K Q by eight. क्या दिया है? Three K Q by eight, three K Q by eight, यानी आंसर आ गया डी। बहुत ध्यान से, आंसर आ गया डी। छोटा फॉर्मूला लगाने की कोशिश करना, आंसर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ए छोटा है ही नहीं। वो तो तब लगता है छोटा फॉर्मूला जब डायपोल की आधी लेंथ बहुत छोटी हो आर से। अभी तो कंपेरेबल है बेटा, डायपोल की लेंथ छः है, डिस्टेंस पाँच है, तो डायपोल की लेंथ को छोटा नहीं माना जा सकता। तो कंप्लीट फॉर्मूला लगाया, वैल्यू डाली, आंसर आया फोर्थ। बहुत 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 ध्यान से कीजिए। अगला है, दस रेजिस्टर है, ईच ऑफ रेजिस्टेंस आर और सीरीज में कनेक्ट है, बैटरी का ईएमएफ ई है। पहले यहीं तक पढ़ो, सीरीज में जुड़े हुए हैं और ओम्स लॉ लगा दो। बैटरी का ईएमएफ ई है, करंट आई मानो, रेजिस्टेंस की जगह लिख दो टेन आर। टेन आर क्यों लिख दो बेटा, सीरीज में रेजिस्टेंस ऐड होते हैं, दस रेजिस्टेंस है सीरीज में है तो टेन आर। फिर कह रहे हैं पैरेलल में जोड़ा, अब पैरेलल की बात करो सेम बैटरी से, तो करंट जो है एन गुनी बढ़ गई। ठीक है बेटा, सेम बैटरी से जोड़ा तो फिर से वी बराबर I R लगाओ, वी की जगह ई, करंट एन गुनी बढ़ गई तो करंट की जगह एन आई, और रेजिस्टेंस क्या होता है पैरेलल में बेटा बोलेंगे आर बाय टेन हो जाएगा। जो रेजिस्टेंस सीरीज में टेन आर हुआ करता था वो रेजिस्टेंस पैरेलल में कितना हो जाएगा बेटा बोलेंगे आर बाय टेन। तो हमें क्या करना है, वैल्यू ऑफ एन बताना है, दोनों को डिवाइड कर दो या इक्वल कर दो, ये भी ई के इक्वल है, ये भी ई के इक्वल है। आपको ये पता होना चाहिए बस बेटा कि सीरीज में रेजिस्टेंस टेन आर लेना है, पैरेलल में कितना लेना है आर बाय टेन, दोनों को इक्वल कर दो, आई इंटू टेन आर बराबर N I into R by ten. R से कट गया आर, आई से कट गया I, N की वैल्यू आ गई सौ, दस ये दस ये, तो एन की वैल्यू आ गई सौ, यानी आंसर आ गया वन। एन की वैल्यू कितनी आ गई बेटा सौ, यानी कि आंसर आ गया फर्स्ट। एन की वैल्यू कितनी आ गई सौ, यानी आंसर आ गया फर्स्ट। बहुत ध्यान से देखिए बेटा, ठीक है। आगे देखते हैं, अच्छा, एक तार है कुछ इस शेप में है, ये क्या है? सेमी इनफाइनाइट वायर, ये क्या है? सेमी सर्कल, और ये भी क्या है? सेमी इनफाइनाइट वायर। और पी पॉइंट पे मुझे क्या निकालना है? मैग्नेटिक फील्ड। वो मैग्नेटिक फील्ड ही होगी, हाँ, पी पॉइंट पे मुझे मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। तो किसका इन्फ्लुएंस ज़्यादा होगा बेटा? ये सेमी सर्कल का इन्फ्लुएंस इस पॉइंट पे ज़्यादा होगा, क्योंकि ये जो पॉइंट है सेमी सर्कल के क्लोज है। करंट कैसे बह रही है? एंटी क्लॉकवाइज। क्या नियम होता है एंटी क्लॉकवाइज करंट में? सेमी सर्कल की बात ही हो रही है अभी। जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो टुवर्ड्स व्यूअर होती है। एंटी क्लॉकवाइज में क्या होती है magnetic field? Towards viewer, towards viewer यानी डॉट, और इसी का इन्फ्लुएंस ज़्यादा है, मतलब जो फाइनल आंसर आएगा वो डॉट में आएगा, टुवर्ड्स व्यूअर। टुवर्ड्स व्यूअर को कह सकते हैं अवे फ्रॉम द पेज, है ना। मेरी तरफ कोई चीज आ रही है मतलब बोर्ड से दूर जा रही है, अवे फ्रॉम पेज आएगा। तो, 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 तो या तो ये आंसर होगा या ये आंसर होगा, ये दोनों तो हो ही नहीं सकते। क्यों नहीं हो सकते बेटा? Away from the page answer आएगा। एंटी क्लॉकवाइज है, कितनी होगी? चलो पहले इसी को लिख लें। ये बी वन और बी थ्री तो इक्वल होंगी, ये दोनों semi circle semi infinite wire है, और इसकी मैग्नेटिक फील्ड को मैं बी टू कह देता हूँ। तो बी टू कितना आएगा बेटा? सेमी है तो half of mu naught by four pi two pi N I by R. N तो दिया नहीं है, टू से टू काटो तो ये आ जाएगा mu naught by four pi pi I by R. ये किसकी बात हो गई? सेमी कॉइल की, पाई आई बाय आर. और डायरेक्शन क्या हो गई इसकी? डॉट। क्यों हो गई डॉट? एंटी क्लॉकवाइज में डायरेक्शन डॉट ही होती है, एंटी क्लॉकवाइज में डायरेक्शन डॉट ही होती है, डॉट यानी अवे फ्रॉम द पेज। अब वायर का देखो बेटा, इसी तार को देखो, ये करंट है, ये देखो उंगलियां कहाँ जा रही हैं, बोर्ड की तरफ, या ये देखो ये करंट है तो उंगलियां कहाँ जा रही हैं, बोर्ड की तरफ। इन दोनों की मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस होगी, बी वन भी क्रॉस होगा, बी थ्री भी क्रॉस होगा। समझ लीजिए क्यों। ये करंट है देखो तो ये उंगली मेरी बोर्ड की तरफ जा रही है, ये करंट है तो ये उंगली देखो मेरी बोर्ड की तरफ जा रही है। अच्छा, बी वन और बी थ्री की वैल्यू इक्वल होगी, कितनी? Mu naught by four pi टू आई बाय are तो होती है बेटा इनफाइनाइट वायर की, और सेमी इनफाइनाइट वायर की इससे आधी होती है। सेमी इनफाइनाइट वायर की इससे आधी होती है तो टू से टू काट दो, mu naught by four pi I by R. तो ये दोनों अलग दिशाओं में है, इन दोनों की दिशाएं हैं क्रॉस, ये हमसे दूर जाएंगी। तो ये बन गई सेकेंड इक्वेशन। तो बोलो कॉइल की मैग्नेटिक फील्ड कैसी है सेमी कॉइल की हमारी तरफ, और तारों की मैग्नेटिक फील्ड कैसी है हमसे दूर, और कॉइल का इफेक्ट ज़्यादा होगा क्योंकि कॉइल जो है पी पॉइंट पे ज़्यादा क्लोज है। क्या आएगा final answer? B two minus B one minus B three. B two में से बी वन और बी थ्री घटा दो तो बी टू कितना है mu naught by four pi common ले लो। अब बोलो बी टू कितना है pi I by R, B one कितना है आई बाय are और बी थ्री भी कितना है I by R. Minus I by R minus I by R. जिस फॉर्म में भी आंसर दिया हो बेटा, mu naught by four pi pi I by R minus two I by R. क्या आई और आर को कॉमन लिया गया है, देखते हैं। हाँ आई तो कॉमन है, आर भी कॉमन है, ले लो। तो mu naught by four pi I by R bracket में आया पाई माइनस टू। क्या इस फॉर्म में आंसर है? Mu naught by four pi नहीं लिखा है कहीं, देखो mu naught by four pi कहीं नहीं लिखा। कुल मिला के क्या कि पाई को अंदर ले जाओ ब्रैकेट के, कितना आ गया देखो mu naught I by four R, ये हो जाएगा pi by pi minus two by pi, pi by pi one हो जाएगा, mu naught I by four R one minus two by pi. क्या आंसर आ जाएगा mu naught I by four R, four pi नहीं फोर आर. अब देखो आंसर दिया है। अच्छा इसकी डायरेक्शन क्या होगी, मैंने बोला है कॉइल पास में है तो टूवर्ड्स प्योर यानी डॉट, यानी अवे फ्रॉम पेज, वो तो हम पहले टिक कर चुके हैं। तो mu naught I by four R one minus two by pi, mu naught I by four R one minus two by pi, यानी ऑप्शन आ गया two, option two, option two यानी यानी ऑप्शन बी। बहुत ध्यान से देखो, ये है सेमी कॉइल की और ये है सेमी फाइनाइट वायर्स की। सेमी कॉइल की हमारी तरफ होगी, सेमी फाइनाइट वायर्स की हमसे दूर जाएगी। अच्छा फाइनल क्या होगी हमारी तरफ, क्यों? क्योंकि ये पॉइंट पी सेमी कॉइल के ज़्यादा क्लोज है। क्लियर है? आंसर आ गया सेकंड। बहुत ध्यान से कीजिएगा, बहुत ध्यान से।
अगला है रेडियस दिया है इनर मोस्ट ऑर्बिट का, इतना, ठीक है, और थर्ड ऑर्बिट का निकालना है। तो रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है? Point five three N square by Z angstrom. अब अंगस्ट्रम अंगस्ट्रम छोड़ो, ऐसे ही लिख दो point five three N square by Z, point five three N square by Z. साफ दिख रहा है रेडियस प्रोपोर्शनल होता है किसके? एन स्क्वायर के। क्या फॉर्मूला बन जाएगा? R one by R two बराबर N one square by N two square. R one कितना दिया है? फाइव पॉइंट थ्री इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन। आर टू निकालना है। शुरू में एन कितना इनर मोस्ट ऑर्बिट है यानी वन, बाद में एन कितना है? थर्ड अलाउड शेल है यानी एन की वैल्यू थ्री लेना है। इसको सॉल्व करो आर टू के लिए, इसको सॉल्व करो आर टू के लिए, तो आर टू बराबर हो जाएगा nine into five point three into ten की पावर माइनस इलेवन, ये हो जाएगा नाइन थ्री ज़ा twenty seven, forty seven point seven into ten की पावर माइनस इलेवन मीटर। आंसर दिया है। अच्छा, आंसर अंगस्ट्रम में है, एक टेन को इधर ले आओ, four point seven seven into ten की पावर माइनस टेन मीटर, तो ये आ गया फोर पॉइंट सेवन सेवन अंगस्ट्रम, ये आ गया फोर पॉइंट सेवन सेवन अंगस्ट्रम यानी आंसर आ गया थ्री। फोर पॉइंट सेवन सेवन अंगस्ट्रम यानी आंसर आ गया थ्री। रेडियस किसके, रेडियस इक्वल टू क्या होता है? Point five three N square by Z, यानी रेडियस प्रोपोर्शनल होता है एन स्क्वायर के। सॉल्व किया हमने आर टू के लिए बहुत ध्यान से। इस तरह से हम आ गए लास्ट क्वेश्चन पे। Net impedance of the circuit, impedance को किससे लिखते हैं? जेड से लिखते हैं। तो ये R L C series circuit है, इसमें इंपीडेंस निकालना है। चलिए निकालते हैं। सबसे पहले देखो कॉइल लगी है तो एक्सएल निकालो। एक्सएल का फॉर्मूला होता है ओमेगा एल या टू पाई न्यू एल। तो टू पाई फ्रीक्वेंसी कितनी दी है? फिफ्टी, और एल कितना दिया है? फिफ्टी बाय पाई। पाई से कैंसिल पाई, कितना आ गया ये हंड्रेड, एक मिनट, ये फिफ्टी मिली हेनरी है तो इंटू टेन की पावर माइनस थ्री भी करो तो ये हो गया हंड्रेड इंटू फिफ्टी इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ये सारे जीरो कट गए, पाँच आ गया, पाँच क्या ओम है ना बेटा। एक्सएल काय में रहता है? ओम में रहता है। फिर दूसरी चीज क्या निकालो, XC one by omega C या one by two pi nu C. तो वन बाय टू पाई फ्रीक्वेंसी कितनी है? पचास, सी कितना है? टेन की पावर थ्री बाय पाई, एक मिनट, टेन की पावर थ्री बाय पाई, माइक्रोफैराड यानी टेन की पावर माइनस सिक्स, पाई से पाई कट गया, ये टेन की पावर इससे माइनस थ्री कट गया, तो ये हज़ार ऊपर चला गया, बटे सौ आ गया, सौ कैसे फिफ्टी टू सा, तो ये आ गया बेटा दस ओम। एक्सी कितना आ गया दस ओम। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है इम्पीडेंस यानी जेड। जेड का फॉर्मूला होता है अंडर रूट आर स्क्वायर, याद होना चाहिए, प्लस एक्सी बड़ा आ रहा है बेटा, तो एक्सी माइनस एक्सएल का whole square. XL minus XC लिखो या एक्सी माइनस एक्सएल लिखो, एक ही बात है, स्क्वायर है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो रूट में दस का स्क्वायर प्लस दस माइनस पाँच का होल स्क्वायर, तो रूट में दस का स्क्वायर हो गया सौ और ये हो गया पच्चीस, तो ये आ गया रूट एक सौ, एक मिनट, दस माइनस पाँच पाँच, हाँ रूट एक सौ पच्चीस किस फॉर्म में दिया, अच्छा ऐसे रूट एक सौ पच्चीस को लिख दो पच्चीस इंटू पाँच, इसको लिख दो five root five, five root five क्या बेटा बोलेंगे ओम। तीन लोगों की यूनिट ओम होगी, एक्सएल की यूनिट भी ओम होगी, एक्सी की यूनिट भी ओम होगी और जेड की यूनिट भी ओम होगी। कुल मिला के फाइव रूट फाइव यानी आंसर आ जाएगा टू। आंसर क्या आ जाएगा बेटा बोलेंगे टू। तो बहुत ध्यान से इंपीडेंस कैसे निकाला, Z is equal to root of R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, तो आंसर आया फाइव रूट टू ओम। तो ये आपका कंप्लीट हुआ सेक्शन बी। क्लियर है? होप एक एक सवाल आपको समझ में आया होगा और आपका पेपर बहुत अच्छा गया होगा। चलिए मिलते हैं, गुड बाय।